हेलो नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग एंड सबने राम राम। मैं welcome करता हूं आप सबका DRAMITACADEMY पे। और अब हमारा चल रहा है KGF season यानी खतरनाक जीएस फाड़ू रिवीजन सीरीज। Season 1 आपका कंप्लीट हुआ था, Season 2 आपके दो एपिसोड एंशिएंट और मिडाइवल के कंप्लीट हो चुके हैं। जिन्होंने पुराने एपिसोड नहीं देखे हैं वो प्लेलिस्ट में जाएं और सारे के सारे एपिसोड 1 बाय 1 कंप्लीट करें। Season 3 में आज आपका एपिसोड है मॉडर्न इंडिया का। एंशिएंट में मॉडर्न इंडिया, सॉरी लूसेंट में मॉडर्न इंडिया उतनी दे नहीं रखी है, बट ऑलरेडी हम Season 1 में मॉडर्न इंडिया कंप्लीटली मेरे खुद के नोट से एंड स्पेक्ट्रम से भी रिवाइज करी, अपन ने बिपिन चंद्रा से भी रिवाइज करी उनको, और इसको आपको कॉम्प्लीमेंट करना पड़ेगा और आपकी सारी की सारी मॉडर्न इंडिया आज रिवाइज हो जाएगी। आज आपका तीसरा एपिसोड है तो इसको अच्छे से रिवाइज कीजिए, अपने खुद के भी नोट्स बनाइए, और अगर इसके आपको नोट्स चाहिए तो आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी डॉक्टर अमित अकेडमी एप्लीकेशन। उस एप्लीकेशन में जाएं, स्टडी मटेरियल सेक्शन में आपको मिलेगा KGF series season 1, 2, 3, season 2 के नोट्स आपको Season 2 में ही मिल जाएंगे और 1 के 1 में मिल जाएंगे, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। See you then, revise it well, good bye.
तो अब देखो, अब यहाँ पे मॉडर्न में जितना भी एक तो सबसे पहली चीज तो यही है, अभी तक अपन देख रहे थे कि भाई ब्रिटिश आए तो ब्रिटिशर्स ने आके पहले फॉरेन जो पावर्स हैं उनको खत्म किया, then native जो पावर्स हैं उनको ओवरकम किया। तो नेटिव में जैसे बंगाल, मैसूर, पंजाब, ये सबसे तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट हैं। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं ब्रिटिश एक्सपेंशन, ठीक है। तो ब्रिटिश एक्सपेंशन में सबसे पहले अपन देखेंगे बंगाल को, फिर अपन देखेंगे मैसूर को और पंजाब को। तो जब भी कोई वार होती है तो वार में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है एक तो ईयर, HCS के हिसाब से, UPSC के हिसाब से भी। UPSC में भी जो सवाल पूछे जाते हैं वो यही पूछे जाते हैं, क्रोनोलॉजी अरेंज करो, वार और ट्रीटी। ब्रिटिशर्स जब भी करते थे पहले वार की, फिर ट्रीटी की, फिर वार की, फिर ट्रीटी की, फिर वार की, फिर ट्रीटी की, ऐसा ही आपका चलता रहता था, ठीक है। तो अब यहाँ पे बंगाल में सबसे पहले थे मुर्शिद कुली खान 1717 से लेके 27 तक, और 17 से में इनको बंगाल का सूबेदार अपॉइंट किया गया था बाय the Farooq Sayyar, और इनको उड़ीसा की गवर्नरशिप भी दी गई थी। इन्होंने कैपिटल को ट्रांसफर किया फ्रॉम ढाका टू मुर्शिदाबाद, ठीक है। पहली चीज तो ये। फिर उसके बाद इनके बेटे आए सुजाउद्दीन, ठीक है। इनको भी गवर्नरशिप मिली बिहार की, इनको दी थी मोहम्मद शाह रंगीला ने, जो मुगल एम्परर थे 1733। अभी तक कोई इतना इंपॉर्टेंट नाम आपका है नहीं, बस याद रखते हैं दोनों के दोनों, मुर्शीद कुली खान, सुजाउद्दीन, सरफराज खान, अली वर्दी खान। अली वर्दी खान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्या है कि इन्होंने फरमान ले लिया था मुगल एम्परर मोहम्मद शाह रंगीला से, इनको 2 करोड़ रुपए पे करके, जिससे कि वहां पे जैसे फ्रेंच और जो इंग्लिश कंपनीज हैं वो वहां पे ट्रेड करते थे। तो देखो इकोनॉमी में क्या है कि हमेशा सबको जिनको भी प्रॉब्लम होती है तो वो किसी न किसी तरीके से ऐसा सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो इन्होंने ये कहा कि भाई इनको आप यहाँ पे फैक्ट्रीज वगैरह नहीं लगाने दोगे कलकत्ता में, चांदनगर में, ठीक है।
तो ये ले लिया अलीवर्दी खान ने। अब अलीवर्दी खान का पोता आया, करमवीर शिवम गुड मॉर्निंग। तो इसका जो पोता है ये है इंपॉर्टेंट सिराजुद्दौला, 1756, 57, 1757 याद रखना है। Battle of Plassey 1857, first war of independence. तो ये जो थे आपके अलीवर्दी खान, इनके जो ग्रैंडसन यानी पोता आया था, इसने सीज कर दी थी इंग्लिश फैक्ट्री कासिम बाजार में भी, ठीक है, मतलब इनके अगेंस्ट ही चल रहा था। और इसकी पावर भी अच्छी थी, इसके पास मतलब मिलिट्री वाइज भी काफी स्ट्रांग होता था। तो अब 1757 में एक तो ये क्रोनोलॉजी याद रखनी है, बैटल ऑफ प्लासी होने से पहले ही, ठीक है, फोर्ट विलियम तो सरेंडर कर दिया था, बट रॉबर्ट क्लाइव है वो अभी रिकवर कर गया था 1756 में, ठीक है। तो उसके बाद रिकवर किया तो इसने सबसे पहले ट्रीटी कराई, ट्रीटी ऑफ अलीनगर, जिसमें सिराजू ने conceded practically all the demands of British, और ब्रिटिश ने कैप्चर कर लिया चंद्रनगर को, और उस टाइम पे ये फ्रेंच सेटलमेंट होती थी। तो सबसे पहले तो पलासी से पहले ही आपकी ट्रीटी ऑफ अलीनगर हो चुकी है, तो अलीनगर याद रखना है, पलासी याद रखना है। उसके बाद आपकी treaty of Allahabad, very very important, ये इसी क्रोनोलॉजी में पूछे जाएंगे, ठीक है। पहले अली फिर इलाहाबाद और पलासी बीच में। तो 23 जून 1757, ये जून ये जनवरी, 2 जनवरी, यहाँ पे हुआ क्या था कि इसके पास इतनी सारी पावर होने के बावजूद भी हार गया था। और हारा क्यों था, उसके पीछे रीजन था कि भाई जब अपना मतलब जैसे इसके साथ के थे तो वो उन्होंने धोखा दे दिया था। इसमें कौन कौन थे, मीर जाफर, मानिकचंद। मीर जाफर मीर बख्शी होता था, मीर बख्शी आपको पता होना चाहिए, एक पोस्ट होती थी इनकी रैंकिंग के हिसाब से मिलिट्री पोस्ट होती थी। मानिकचंद ऑफिस इंचार्ज होता था इनका कलकत्ता में, ठीक है। ये सारे नाम इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। और अमीर चंद, जगत सेठ ये मर्चेंट है, जगत सेठ बैंकर है, और कादिम खान ये कमांडर है इसके ट्रूप्स का, ये छोड़ के चला गया, ठीक है। तो सारे के सारे इसको छोड़ के चले गए और इस वजह से ये हारा गया। अब यहाँ पे क्या हुआ कि कंपनी ने मीर जाफर को, मतलब जैसे ही सिराजुद्दौला हारा, मीर जाफर और मीर कासिम दो नाम इंपॉर्टेंट आएंगे। पहले मीर जाफर को अपॉइंट किया, मीर जाफर से दुखी होकर मीर कासिम को अपॉइंट किया, एंड then उससे दुखी होकर फिर से दोबारा मीर कासिम को अपॉइंट किया। अपने ही सिक्के खोटे होते हैं, बिल्कुल सही। जब यहाँ UPSC में इस टाइप के आपके सवाल बन सकते हैं कि what if, जैसे UPSC बार बार पूछता है मेंस में भी कि what if मतलब गांधी नहीं होते तो क्या होता, तो what if अगर इन्होंने धोखा नहीं दिया होता तो क्या होता, क्या इतनी जल्दी ब्रिटिश एडवेंट इंडिया में हो पाता, या वो उतना ग्रो कर पाते जितना उन्होंने ग्रो किया, ठीक है। इस हिसाब से अपने को देखना है। Then अब ये इसने बना तो मतलब जैसे मीर जाफर को बना तो दिया, ठीक है, तो इसको राइट्स भी मिल गए हैं to free trade in Bengal, Bihar, Odisha, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, इन्हीं को ही कंबाइनली ये कंट्रोल कर रहे थे। यहाँ पे जमींदारी ऑफ 24 परगना, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपका है बंगाल में। अब इससे दुखी हो गया तो इन्होंने मतलब मीर कासिम, फिर बाद में मीर कासिम को अपॉइंट किया। मीर कासिम ने ले लिया था आपके बरधान, मिदनापुर, चितगोंग को, और कैपिटल इसने मुर्शिदाबाद से मुंगेर शिफ्ट कर दी। मीर कासिम ने रिवोल्ट किया soon as he was angry with the British कि भाई जो उसके दस्तक हैं फ्री ड्यूटी पासेस, उनको ये मिसयूज करते थे, ठीक है। ये भी ब्रिटिशर्स से कुछ ना कुछ लेता था, तो ये इसको मिसयूज करते थे। मिसयूज करने के कारण ये नाराज हो गया और उसके खिलाफ ही बहुत बोलने लग गया था, ठीक है। बट इन्होंने फिर इसको हटा दिया और यहाँ पे कॉन्फेडरेसी मतलब इन्होंने जो मीर कासिम है, मीर कासिम शुजाउद्दौला अवध का जो रूरल था and Mughal emperor Shah Alam II के साथ यहाँ पे मिला, ठीक है। Then Mir Qasim, Shuja-ud-Daula, ये तीनों के तीनों आपके लड़े थे बैटल ऑफ बक्सर। ये हुआ था मतलब 1764 और यहाँ पे मुनरो ने इनको हरा दिया था। अब इसके बाद हुई थी ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद। तो सबसे पहले आपकी हुई है ट्रीटी ऑफ अलीनगर, then हुआ है बैटल ऑफ पलासी, then आपका बैटल ऑफ बक्सर 1764, 1757, 64 और उसके बाद आपका इलाहाबाद ट्रीटी आएगी, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, यहाँ पे दोनों है। अब इसके जो थे ये सक्सेसर थे मीर जाफर, कुछ नहीं, ठीक है। इंपॉर्टेंट ये है कि भाई treaty of Allahabad with Shah Alam II 1765 and Shuja-ud-Daula के साथ 1765 12 अगस्त और 16 अगस्त। गुड मॉर्निंग दीपिका, ठीक है। तो ये अपना हो गया है। अब इसके बाद हम आते हैं, जैसे मान लो बंगाल पे कंट्रोल करने लग गए, तो कंट्रोल करने लगे तो ब्रिटिशर्स ने क्या कहा कि आप तो कंट्रोल करो ही करो, साथ में क्या है कि हम भी अपना एक रेजिडेंट रखेंगे। Vivaan good morning. तो ये जो रेजिडेंट होता है ये आपस में कंट्रोल को थोड़ा सा मेंटेन करके रखेगा, ठीक है। मेंटेन कैसे करके रखेगा कि मतलब डी जूरो और डी फैक्टो अपन बोलते हैं कि आपका रूरल तो हो गया नाम का, हमारा रूरल मेनली आपके फिर इंटरनल इंटरफेरेंसेस करने लग गया। तो यहाँ से एक डुअल गवर्नमेंट या डायरकी हम बोल सकते हैं। तो ये बंगाल में स्टार्ट हुई 1765 और कंपनी को दोनों के दोनों दीवानी और निजामत राइट्स मिल गए थे। दीवानी क्या होते हैं सविता जी गुड मॉर्निंग। ये जो आपके हैं ये है सिविल राइट्स और निजामत जो है वह क्रिमिनल राइट्स। अच्छा क्वेश्चन, जो हमारे रेगुलेटिंग एक्ट आया था, कौन से रेगुलेटिंग एक्ट से हम बात करें डुअल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, स्टार्ट हुआ था ये, यहाँ पे ये वाला नहीं है। कौन से एक्ट से, कौन से एक्ट से आपकी डायआरकी स्टार्ट हुई?
ठीक है। Good morning Suvidha. 1773, Anil 1703, Suman 1784, और आंसर्स आने देते हैं। अब यहाँ पे वारन हेस्टिंग ने तो इसको खत्म कर दिया 1772 में। बंगाल से रिलेटेड हमारा इंपॉर्टेंट क्या रह रहा है, देखो बैटल ऑफ, ये तो दो बैटल, दो ट्रीटी और दो ही ये है, मीर जाफर और मीर कासिम, ठीक है। तो 1784, ओके, पिट्स इंडिया एक्ट में ये आपकी डायरकी शुरू हुई थी, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। ओके, then हम आते हैं मैसूर में। देखो है क्या कि ये सबसे पावरफुल आपके एरियाज और रूरल्स होते थे, तो मैसूर को भी इन्होंने धीरे धीरे खत्म किया। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट नाम अपने हैं, हैदर अली एंड टीपू सुल्तान। हैदर अली आपका 1761 से लेके 82, इन्होंने अपना ये सवाल डायरेक्टली पूछा हुआ था कि one who began his career as a soldier of the Mysore state, later Fauzdar in Dindigul and a modern arsenal in Dindigul with the help of French. तो जो आपके हैदर अली और ये हैं टीपू सुल्तान है, इनका फ्रेंच और इनके साथ यूरोपियन पावर्स के साथ काफी मिला जुला सा मिली जुली सरकार रहती थी, एक्सेप्ट ब्रिटिश, ठीक है। 1784 सही आंसर आपका। इन 1761, अब यहाँ पे 1761 यानी 1757 जहां पे बैटल ऑफ पलासी चल रहा है, उसके कितने साल बाद, 4 साल बाद ही, ठीक है, इसने ओवरथ्रो जो इसका पावरफुल प्राइम मिनिस्टर होता था वडियार किंग कृष्ण राजा वन, इसको इसने हटा दिया। अब उसके बाद ये आ गया, तो यहाँ पे हुई पहली एंग्लो मैसूर वॉर। यहाँ पे हैदर अली ने ब्रिटिशर्स को हरा दिया, इतना पावरफुल होता था। ट्रीटी ऑफ मद्रास साइन हुई, ठीक है, ये याद रखना है। Treaty of Madras, treaty of Srirangapatnam, ये सब जो आएंगी ये आपको ध्यान रखनी है। तो पहली साइन हो रही मद्रास में यहाँ पे, ठीक है। तो first Anglo Mysore war 1766-69। Mamta good morning. और ट्रीटी ऑफ मद्रास, ठीक है, मद्रास साइन होगी। फिर दोबारा से फिर से आपकी एंग्लो मैसूर वॉर हुई। ये यहाँ पे क्या है कि वारन हेस्टिंग ने फ्रेंच पोर्ट पे अटैक कर दिया था, जो कि हैदर अली की टेरिटरी थी, और हैदर अली ने मतलब निजाम और मराठास के साथ एंड कैप्चर आरकोट, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये इसके साथ हैं, बट आगे आने वाले टाइम में फिर ये इसके अगेंस्ट हो जाएंगे, ठीक है। 1761 इन्होंने इसको Hyder Ali defeated at Port Novo by Arcot, ये ठीक है, और इसमें इसकी डेथ हो गई थी। ये ध्यान रखना है कि सेकंड में हैदर अली की डेथ हो गई। हैदर अली की डेथ होते ही इसका बेटा आया, वन ऑफ the greatest जो बोला जाता है, ठीक है, टीपू सुल्तान 1782-99 इसका बेटा था।
82 में ये आया सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर के बाद। यहाँ पे फिर साइन हो रही है ट्रीटी ऑफ मैंगलोर। देखो यहाँ से अपन शुरू हुए चेन्नई यानी Madras, treaty of Madras, second में मैंगलोर, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस में है, ऑपोजिट कोनों में है। तो इसके बाद साइन हुई ट्रीटी ऑफ मैंगलोर। अब तीसरी फिर से हुई कुछ ही साल बाद ही 1790-92, यहाँ पे ये इसके साथ मिल गए, मराठा और निजाम जो है ब्रिटिश के साथ मिल गए। कॉर्नवालिस इंपॉर्टेंट नाम है, कॉर्नवालिस याद रखना है। और इन्होंने फिर इसको हरा दिया टीपू को, और टीपू के साथ फिर साइन हुई थी ट्रीटी ऑफ श्रीरंगीपट्टनम। तो तीनों के तीनों याद रखनी है, ठीक है। पहली Mysore, then Mangalore and then Srirangapatnam. और फिर उसके बाद जब चौथी बार हुई थी तो इसमें तो वेलेस्ली ने इसको टीपू सुल्तान मारे गए थे। तो कॉर्नवालिस याद रखना है थर्ड में, फोर्थ में लॉर्ड वेलेस्ली, ठीक है। इन्होंने टीपू ने अपनी एम्बेसीज भी बनाई थी फ्रांस, टर्की, ईरान, पेगू में, और एक ट्री ऑफ लिबर्टी, ठीक है, कैपिटल श्रीरंगपट्टनम में बनाया था। और फ्रांस में जैसे फ्रांस रिवोल्यूशन में हमारे इंपॉर्टेंट नाम आते हैं, जैकोबियन क्लब आपके बने हुए थे, ठीक है। सीक्रेट क्लब्स होते थे डिस्कशन वगैरह के लिए कि भाई किस टाइप की आपको सरकार चाहिए, क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, तो उस हिसाब से, ठीक है। अब ये हो गए हैं, ये सारे के सारे चीजें याद रखना है। अब हम आते हैं ऊपर की तरफ, पंजाब की तरफ। तो पंजाब में आपके गुरु गोविंद सिंह, पहला तो ये कि ये 10th last गुरु थे और इन्होंने ही रिलीजियस सेक्ट को मिलिट्री ब्रदरहुड में ट्रांसफर करना शुरू किया। महाराजा रंजीत सिंह 1792 से 83, he is considered as the founder of Sikh rule in the Punjab. अब बहुत अच्छे और पावरफुल रूलर आपके ये होते थे। एंड बोर्न इन 7880, कहाँ पे? गुजरनवाला, ये एक ध्यान रखना है। इन्होंने फिर बाद में लाहौर को ऑक्यूपाई किया। इनके सक्सेसर्स थे रंजीत सिंह के खड़क सिंह, नौनिहाल सिंह, शेर सिंह, दिलीप सिंह, ठीक है। अब यहाँ पे 1850 के आसपास, 1850 याद रखेंगे, 1850 से 5 साल पहले देखो 1845, 46, 1848, 49, ये दो एंग्लो सिख वार हुई है। इनके बाद पंजाब पे कंट्रोल जो है वो ब्रिटिशर्स का बढ़ने लग गया। तो Sikh was defeated in all the four battles. तो यहाँ पे जब पहली बार हुई थी 1845 से, इसमें यहाँ पे फिर बाद में ट्रीटी ऑफ लाहौर साइन करी गई। सर हेनरी लॉरेंस यहाँ के फर्स्ट रेजिडेंट बने। रेजिडेंट मतलब जो हमारा डुअल सिस्टम ऑफ गवर्नेंस चल रहा है। सेकंड एंग्लो सिख वॉर आपकी हुई है 1848 से 49। यहाँ पे डलहौजी ने एनेक्स कर लिया पंजाब को, ठीक है। तो आपके लिए सवाल है, डलहौजी ने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में सबसे पहले किसको एनेक्स किया था, सबसे लास्ट में किसको एनेक्स किया था, और क्रोनोलॉजिकली मुझे 4-5 जो स्टेट्स हैं उनके नाम आप लिख के बता दीजिए। उसकी ट्रिक मैंने बताई थी, वो आके मैं अभी डिस्कस करूंगा।
तो अपनी ट्रिक क्या थी? Sujna, SUJNA, Satara, Udaipur, Jhansi, NA Nagpur and A for Awadh. Awadh सबसे पहले भी इन्होंने कैप्चर किया था, ठीक है, जो अपन देख रहे थे बंगाल वाले में भी, और अवध सबसे लास्ट डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में सबसे लास्ट है, ठीक है। तो ये सारे के सारे याद रखने हैं। वैसे संबलपुर भी इन्होंने कैप्चर किया था और एक और थे आपके, तो उनको बाद में वापस भी कर दिया गया था। ओके, अब देखो ये जो टेबल है, टेबल पहली चीज तो मैं आपको ये बता देता हूँ, जितनी भी टेबल है मतलब लूसेंट की, वो सारी की सारी the most important tables हैं। अब वहां से सवाल बहुत ही ज्यादा बनते हैं, ठीक है। तो अब ये ठीक है आपका नवाब जो है, अब देख लेते हैं किंगडम, नवाब, फाउंडर और ये ट्रीटीज, बस ब्रीफ रिवीजन रहेगा। बंगाल, बंगाल में है मुर्शिद कुली खान और ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, इलाहाबाद अपनी हुई थी, ठीक है। उससे पहले अपनी ट्रीटी ऑफ जो अलीनगर है वो हो गई थी बक्सर से पहले, ठीक है। अब मराठा में थे आपके बाजीराव वन, और यहाँ पे सब्सिडरी अलायंस, सब्सिडरी अलायंस सबसे ज्यादा हुआ है। कर्नाटक में भी सदातुल्लाह खान और सब्सिडरी अलायंस, अवध में भी आपका सब्सिडरी अलायंस, और डलहौजी ने तो यहाँ पे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स भी। Then again Nizam of Hyderabad भी सब्सिडरी अलायंस। अच्छा सवाल यह है, सब्सिडरी अलायंस कौन लेके आया था, किसकी है ये, ठीक है। Who was the British, जो भी गवर्नर जनरल थे आपके, कौन लेके आए थे subsidiary alliance treaty, SAS, subsidiary alliance system. इसमें क्या होता था कि भाई आप जो आर्मी है, आर्मी तो ब्रिटिशर्स प्रोवाइड कराते थे, उसका जो खर्चा है, खर्चा उस जो रूलर है उसको देना पड़ता था, उस हिसाब से ये चलता था, ठीक है। Yes very good Vivaan, Diksha, Wellesley, Suman, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पे ये आ गया। अब पंजाब जो है, पंजाब में आपका रंजीत सिंह जी जो थे और डलहौजी, ठीक है। अब ये हो गए, चलो ठीक है। अब यहां से हम आते हैं, ये तो देखो ये दोनों के दोनों कैप्चर हो चुके हैं आपके, दोनों के दोनों, मतलब ब्रिटिश एडवेंट में सबसे पहला फेज था फॉरेन जो रूलर्स हैं उनको हटाना, सेकंड जो था वो है इंडियन रूलर्स जो है उनको ओवरकम करना। अब उसके बाद इन्होंने कंप्लीट करना शुरू किया अपना इकोनॉमिकल एक्सपेंशन। अब अलग अलग तरीके से अपने एक्सपेंशन चलते हैं। देखो ईस्ट इंडिया कंपनी तो आई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी ने आके अपना अपना काम करना शुरू किया। डुअल गवर्नमेंट जो अपनी 1784, इसको political function as well as administrative function दिए गए। ब्रिटिशर्स इसके थ्रू ही कंट्रोल कर रहे थे, बट धीरे धीरे क्या हुआ कि इसका कंट्रोल तो इन्होंने वापस ले लिया और ब्रिटिशर्स का कंट्रोल बढ़ने लग गया। तीन स्टेजेस हैं, ठीक है, MIF, MIF, F, ठीक है। तो M for mercantile phase, जैसे मर्चेंट्स आते हैं तो मर्चेंटों का काम क्या होता है कि भाई अपनी उसको जो चीजें हैं उनको बेचना और मोनोपोलाइज करना ट्रेड को। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने पॉलिटिकल पावर को यूज करके बंगाल में ट्रेड राइट्स ले ही लिए थे, दूसरों को ट्रेड्स करने नहीं देते थे। बेसिकली यहाँ पे यही है, ठीक है, कि ट्रेड को मोनोपोलाइज करना है और जितना भी है जैसे भी प्राइसेस वगैरह है उनको आप कंट्रोल करोगे। ये आपका जो फेज है ये इंपॉर्टेंट है, 1757 से 1813 तक। 1830 तक क्या था कि जो भी कंट्रोल था आपका, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी का, उसकी मोनोपोली थी, ठीक है, बट उस कंट्रोल को धीरे धीरे से फिर आपका हटाया जा रहा था। 1813 तक आपका चाय और चाइना का बच गया था, जिसको बाद में कंप्लीटली 1833 पे I think बिल्कुल ही कंप्लीट वहां पे ले लिया गया था और अलाउ कर दिया था दूसरी कंपनीज को भी। अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी ही चल रही है। ये फरमान जो लेके आई थी वो सिर्फ और सिर्फ इसी से ही लेके आई थी कि भाई मैं अकेले करूंगी यहाँ पे ट्रेड और कोई नहीं करेगा। मर्केंटाइल फेज में कंपटीशन हटाया जाता है, ठीक है, चलो कंपटीशन हटा दिया। सेकंड फेज में इंडस्ट्रियल फेज जो बोली जाती है 1813 से लेके 1857 की जो वार हुई थी अपनी 1858 तक, यहाँ पे क्या था, ये आपका जैसे वन वे ट्रेड आपका चल रहा है, ठीक है, कि भाई इंडियन मार्केट से आप रॉ मटेरियल तो ले जाते हो और वापस आके सारा का सारा अपना जो माल है वो डंप कर देते हैं। मशीन मेड इंपोर्ट्स चीप होगा ऑब्वियसली मशीन मेड, तो उसकी वजह से इन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स रहती थी। तो export the raw material, import और ये सब हो गया। Heavy duty on Indian products in England, अगर बाहर कोई भेजना चाहता था तो उसको बहुत ज्यादा ड्यूटी यहाँ पे लगानी पड़ती थी, ठीक है। उसकी वजह से क्या होगा कि आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो जो है वो क्या हो जाएंगे, कॉस्टली हो जाएंगे। कॉस्टली होते ही कंपटीशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये है सेकंड फेज, इंडस्ट्रियल फेज। फिर आती है आपकी फाइनेंशियल फेज। यहाँ पे क्या है, आप इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं 1860 ऑनवर्ड्स। तो ये आपका हो जाता है इन्वेस्ट करना। इन्वेस्ट करने लगते हो तो अब ब्रिटिशर्स क्या बोलते थे, आप आओ इंडिया में इन्वेस्ट करो और आपको बहुत सारा रिटर्न मिलेगा। जैसे आज के टाइम पे अपना शेयर मार्केट होता है, वैसे ही ब्रिटिशर्स ने इंडिया को भी एज ए शेयर मार्केट हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे railway system 1853, post 1853, banking 1881, Awadh commercial bank. तो यहाँ पे बहुत सारे इन्वेस्टमेंट और धीरे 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 आपका पब्लिक डेट बढ़ने लग गया, ठीक है। और कुछ इंडस्ट्रीज भी आपकी आई, Tata iron and steel industry 1907, ये याद रखना है। अब जैसे इन्होंने मैक्सिमम जो इन्वेस्टमेंट है वो किया था रेलवेज में, ठीक है। Shashi thank you very much, ठीक है। Ritu good morning, thank you for the tea. और ब्लैक कॉफी, ये ब्लैक कॉफी लग रही है मेरे को, टी नहीं लग रहा। Drain of wealth, अब देखो ड्रेन ऑफ वेल्थ क्या होता है, वेल्थ मतलब आपकी जो संपत्ति है, ड्रेन मतलब वो जा रही है, जा कहाँ रही है, इंडिया से ब्रिटिश जा रही है। क्यों जा रही है, ड्रेन क्यों बोला गया कि भाई ऐसे बह के जा रही है बिल्कुल, मतलब यहीं से इंडिया का जो हम बोलते हैं कि भाई सोने की चिड़िया से we have started to become poor and poor and poor. At the time of independence जो हमारी जीडीपी थी सिर्फ और सिर्फ 3% बच गई थी, जो 25% शेयर होता था वर्ल्ड जीडीपी का। अब यहाँ पे बहुत सारे नाम हैं, किसने क्या बुक लिखी, ठीक है। तो वैसे जो मैंने 200 मिनट्स की सीरीज ले रखी है, 200 मिनट्स मॉडर्न हिस्ट्री की सीरीज, देखो UPSC और HCS के लिए वो सबसे इंपॉर्टेंट है। आप लोगों में से जिसने नहीं देखी है आप उसको देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं, ठीक है। वो और ज्यादा डिटेल्ड है, उसमें कोई फैक्ट मिस नहीं है। अब हम तो पेज बाय पेज लूसेंट कर रहे हैं, तो इसमें कुछ चीजें एक्स्ट्रा होंगी तो मैं बता दूंगा, बाकी सारी चीजें यही रहेंगी। ब्लैक कॉफी ही है, सुस्ती खत्म हो जाएगी। सुबह वाली सुस्ती किसी से खत्म नहीं हो सकती, ठीक है। बाकी यस, हाँ अभी हो जाएगी। मैं भी mostly I use to prefer black coffee earlier, but nowadays I take tea only, ठीक है। Thank you. तो अब यहाँ पे देखते हैं, देखो ये क्या है, एक तो दादा भाई नौरोजी थे। अब बहुत सारे, एक तो सवाल आता है कि कौन कौन से इकोनॉमिकल क्रिटिक्स हैं, तो लगभग लगभग उसमें जो भी ऑप्शन मिलेगा ना उसको ले लेना है, ठीक है। मॉडरेट्स थे वो सारे के सारे इकोनॉमिक क्रिटिक्स होते थे, उनका और कोई काम नहीं होता था, क्रिटिसिज्म। तो दादा भाई नौरोजी इन्होंने बुक लिखी थी poverty and un British rule in India, and RC Dutta की जो बुक थी economic history of India, the most famous books. इसमें इन्होंने सब कुछ बता दिया था कि कैसे ब्रिटिश पॉलिसी ड्रेन कर रहे हैं सारे की सारी वेल्थ को। अब दूसरा जो सवाल बनता है ये बनता है constituents of drain were 1 2 3 all of the above, ठीक है। तो यहाँ पे जो एक्सटोर्शंस है जो कंपनी के सर्वेंट करते थे, ठीक है, फ्रॉम the rulers, वो भी आपके ड्रेन ऑफ वेल्थ में आते थे। जो भी आप इंडिया से लेके जा रहे हो सारा का सारा ड्रेन ऑफ वेल्थ में। Purchasing good out of revenues of Bengal and exporting them, yes वो भी हो गया, ये एक इन्वेस्टमेंट मानते थे इनको, ठीक है। Then duty free trade, duty free कर दिया तो इनका तो सस्ता हो गया और बाकी इंडिया के लिए उतना कंपटीशन रहा ही नहीं, ठीक है। तो इंडिया की ऐसी तैसी होने लग गई थी। रेमिटेंसेस, जैसे हम बाहर से रेमिटेंसेस आते हैं, बाहर कोई कमाने गया हुआ है विदेश में तो वो रेमिटेंसेस भेजता है, तो ये भी भेजते थे रेमिटेंसेस और सैलरीज और पेंशन सब कुछ। हेफ्टी इंटरेस्ट जो लगाए जाते थे इन्वेस्टर्स को जो दिए जाते थे, मतलब वो भी आपके इसमें आ गया। इफेक्ट क्या रहेगा? ऑब्वियसली इफेक्ट तो यही रहता है कि भाई यहाँ का पैसा वहां जा रहा है तो वो तो अमीर हो जाएंगे, हम गरीब हो जाएंगे, तो हमारी ग्रोथ कम होगी। ब्रिटेन में कैपिटलिस्ट डेवलपमेंट हो क्या रहा है, ब्रिटेन में यहाँ पे चल रहा है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, उसको क्या चाहिए? पैसे। पैसे कहाँ से आएंगे? तो आपकी कॉलोनीज से, तो वो आने लग गए, ठीक है। Then जो हमारा है फ्री ट्रेड जोन इंडिया को बना दिया गया, प्लांटेशन मील जूट्स और ये सब है, यहाँ से सारा का सारा पैसा और रिसोर्सेज आपके इंडिया में चले गए। अनिल यस बिल्कुल देख सकते हैं।
मेरे हिसाब से दोनों के दोनों सफिशिएंट रहेंगी, जो उसमें बस इतना ही है। तो इसमें अपना ये जो 200 मिनट सीरीज है उसमें 1600 से लेकर 1947 तक के सारे फैक्ट्स, वो मेरे खुद के नोट्स के फैक्ट है, वहाँ मैं वहीं से ही रिवाइज करता हूँ मॉडर्न हिस्ट्री को। तो आप भी उसको करें तो वो भी सफिशिएंट है, प्लस ये इसमें जो है वो सारा का सारा उसमें है ही, ठीक है। तमिलनाडु भी कर सकते हो एंशिएंट के लिए और आप एनसीईआरटी भी कर सकते हो, दोनों में से कोई भी एक कर लो, बोथ are equally good. अब देखते हैं, जैसे अब इन्होंने क्या हुआ, धीरे के धीरे अपना लैंड रेवेन्यू सिस्टम, देखो लैंड रेवेन्यू सिस्टम अपना हो गया। लैंड रेवेन्यू में क्या होता है कि लैंड को सेटल कर दिया गया कि भाई यहाँ से आप रेवेन्यू लोगे। इसमें तीन ही अपने इंपॉर्टेंट रहते हैं, तीन, किसने क्या किया, कितना सेटल किया गया, ठीक है, और कौन कौन से रीजन में था। आपके लिए सवाल है कि क्रोनोलॉजिकली, ये तो चलो अभी अपना आ ही जाएगा, एरिया वाइज क्रोनोलॉजी तो यही रहेगी, एरिया वाइज सबसे ज्यादा एरिया किसमें था, then किसमें था, then किसमें था। परमानेंट सेटलमेंट रैयतवाड़ी एंड महलवाड़ी, इन दोनों में आपको वो बताना है, ठीक है। चलो ठीक है, आपने देखी है तो वेरी गुड दीप्ति, ठीक है। अब देखते हैं परमानेंट सेटलमेंट यानी क्या है कि एक बार जो सेटलमेंट हो गई वो परमानेंटली बहुत लंबे टाइम पीरियड तक रखी जाती थी। यहाँ पे जो आपके एरियाज हैं बंगाल, बिहार और उड़ीसा में ये रहते थे। कॉर्नवालिस ने 1793, ये ध्यान रखना है। CIVILSERVICES कौन लेके आया? कॉर्नवालिस। परमानेंट सेटलमेंट कॉर्नवालिस, ठीक है, ये ध्यान रखना है। जॉन शोर ने प्लान किया था, तो जो दूसरा नाम आपका आ रहा है वो है जॉन शोर। 1/11 यानी 11 हिस्से करे जाते थे, एक 1/11 तो जमींदार को मिल जाता था, बाकी सारा का सारा ब्रिटिशर्स को मिल जाता था। अब ये इनका क्या हुआ कि इनको सिर्फ फिक्स मिल रहा है 1/11, तो इनको इंसेंटिव खत्म हो गया कि यार हम इम्प्रूव करेंगे, पैसे कमाएंगे, बट सारा का सारा ब्रिटिशर्स ले जाएंगे। तो एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म आपका यहाँ से शुरू हो गया। तो उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, आप अपने हिसाब से करते रहो, हमें तो इतना पैसा मिलेगा ही, जो भी उगाएगा उसका। यहाँ पे तो इन्होंने फिक्स कर दिया, ठीक है, लैंड रेवेन्यू, इस पे टैक्स लेने लग गए थे, यह है परमानेंट सेटलमेंट। अब रायतवारी, रायतवारी में क्या था, ये बंगाल मद्रास में रहता था थॉमस मुनरो, रो रो, ठीक है, रॉयतवारी रो मुनरो और रीड, रो री, ठीक है, Charles Reed, Thomas Munro, governor of Bengal, इन्होंने ये किया था। रॉयत क्या होता है, जो आपका कल्टिवेटर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, रॉयत। अब उसी से ही लेते थे, 30 साल के लिए आपका फिक्स कर दिया। And it was based on Ricardo, याद रखना है, रो री री, रिकार्डो, रीड, मुनरो, सब कुछ री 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 हो रहा है, ठीक है।
अनिल, फार्मर से ऐसा कोई डायरेक्टली वो नहीं है कि कितना लेते थे, यहाँ पे यही दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है कि जितना भी उनसे लिया जाता था, ठीक है, फिक्स कर दिया जाता था कि आपको 10 साल में इतना देना है, ठीक है, ये परमानेंट सेटलमेंट है, तो वो इतना ही चलेगा, फिक्स चलेगा। अलग अलग डिपेंडिंग अपॉन the जो आपकी क्वालिटी ऑफ लैंड है, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपके पास कितनी जमीन है, उसके हिसाब से उसको फिक्स किया जाता था। उसमें ऐसा नहीं है कि 30% 40%, ठीक है, सारे के सारे अलग ही हैं। सोमवीर गुड मॉर्निंग, ठीक है, बट 1/10 जितना भी आप कलेक्ट करोगे उसका 1/11 सॉरी, और 10/11 किसको जाएगा, ब्रिटिशर्स को जाएगा, ये याद रखोगे। यहाँ पे ये रेंट की थ्योरी रिकार्डो लेके आया था कि भाई जैसे रेंट सेकिंग बिहेवियर होता है, रेंट से कैसे कमाई करी जाती है, तो वो इन्होंने शुरू किया रैयतवाड़ी से और रेंट के थ्रू ही, ठीक है। अब हुआ क्या कि उनको फिक्स है, इतना तो पैसा देना ही देना है, पैसा कहाँ से लाएंगे, वो अपना इन्वेस्ट करना शुरू करके, बट उनको मान लो फेमाइन आ गई, ये सब आ गया, तो उसकी वजह से उतनी प्रोडक्शन हो नहीं रही। अब क्या होता है कि उनको तो देना है, अब वो देने के लिए फिर पैसा लेके आते थे उधार मनी लेंडर से, तो एक बहुत ही अलग सा सिस्टम क्रिएट होना शुरू हो गया कि मनी लेंडर से पैसा लेके फार्मर आपका ब्रिटिशर्स को दे रहा है, और बार बार उस पर जो इंटरेस्ट है वो बढ़ने लग गया, उसका सारा का सारा जो सामान है, जो भी रिसोर्सेज हैं फार्मर के, वो बिकने लगे, बहुत बुरी कंडीशन आपकी होने लगी थी, ठीक है। और गवर्नमेंट इटसेल्फ आपका एक बिग जमींदार की तरह खड़ा होने लग गया था, ठीक है। फिर अपना आता है महलवाड़ी। महल क्या होता है? महल बोला जाता है एक यूनिट, विलेज यूनिट को। ये हमारा गंगा वैली यानी हरियाणा, पंजाब, इधर भी north west frontier province, central India और पंजाब के जो यहाँ पे आता है, यहाँ पे विलेजेस जो हैं या एस्टेट्स जो हैं, मतलब उनको एक वो बना दिया गया महल कि भाई पूरे के पूरे गांव को इतना देना है, उसमें से आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा फार्मर कितना देना चाहता है, वो आपकी इंडिपेंडेंस है, ठीक है। दीपिका, जागीरदार और जमींदार। देखो जागीरदार तो जैसे अपन देखें मुगल्स के टाइम पे जागीर दे दी जाती थी, आप उसको कंट्रोल करते थे, उससे रेवेन्यू रखते थे, ठीक है। जमींदार लगभग लगभग उससे नीचे होता है, जागीरदार से नीचे जमींदार बोल सकते हैं। ये डायरेक्टली ये जो टर्म आई है ये ब्रिटिशर्स के टाइम पे ही आई है, जमीन को कंट्रोल रखते थे, ठीक है। इनको उतने राइट्स नहीं थे, डायरेक्ट राइट्स नहीं थे जमींदार के पास। जागीरदार के पास डायरेक्ट राइट होते थे रेवेन्यू कलेक्शन के, जागीरदार किसी के थ्रू राइट्स लेता है, ठीक है। अब महलवाड़ी आ गए, ये आ गए, अब इनकी वजह से क्या होना शुरू हुआ, कॉलोनियल इंपैक्ट हम देखते हैं लैंड रेवेन्यू। सिंपल सी बात है, देखो पहला तो यहाँ से पैसे जो है, मनी सिस्टम, एक मार्केट इकोनॉमी आपकी डेवलप होना शुरू हो गई। देखो मनी लेंडर्स आ गए, मनी लेंडिंग एक्टिविटीज हो गई, क्यों, कैश क्रॉप्स भी आने लग गई थी, ठीक है। और आपको जो भी रेंट वगैरह देना पड़ता था वो तो देना ही देना है।
ओके दीपिका, तो अब यहाँ से आपका market economy, cash payment system, social differentiation अलग अलग होने लगे थे, रिच और ज्यादा रिच हो रहे हैं, उनकी एक्सेस बढ़ती जा रही है, पुअर और ज्यादा poor, commercial crops very very important भाई, ब्रिटिशर्स के आने के बाद ये बढ़ने लगी, प्राइसेस उनके बढ़ने लगे। तो देखो दो चीजें हैं, एक तो कमर्शियल क्रॉप आपने उगानी शुरू कर दी, तो जो दूसरी क्रॉप्स हैं फूड ग्रेन वाली वो आप कम करोगे, कम करेंगे तो उनकी सप्लाई कम हो जाएगी, बट डिमांड फूड की तो कम होने वाले नहीं है। तो इकोनॉमिकल कंसेप्ट के हिसाब से देखें तो उसका प्राइस क्या है वो बढ़ जाएगा। इंडियन विलेजेस की जो स्टेबिलिटी है वो आपकी यहाँ से खत्म होने लगी, क्योंकि पहले बोला जाता था कि इंडियन विलेजेस जो है they are isolated, तो मैं याद रखता हूँ सुशी, ठीक है, तो these are self sufficient, ठीक है, unified, as for self sufficient, unified और स्टेगनेंट, चेंजेस इतने जल्दी होते नहीं है, ठीक है, I for integrated और आइसोलेटेड। तो ये थे इंडियन विलेजेस। इंडियन विलेजेस का कैरेक्टर सेल्फ सफिशिएंट, आइसोलेटेड, ठीक है, और यूनिफाइड, इस टाइप से याद रखेंगे। अब हुआ क्या, बहुत सारे जैसे ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज से तंग आके सबने रिवोल्ट करना शुरू कर दिया। तो हम देखते हैं पहले वाले जो रिवोल्ट थे, ये नाम जो जो मैंने मार्क कर रखे हैं आपको बताता हुआ चलूंगा, वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, बाकी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। पीजेंट जो थे आपके, उनके जो मूवमेंट्स हुए, देखो पहला सबसे पहले आता है इंडिगो रिवोल्ट। इंडिगो रिवोल्ट आपका, इंडिगो मतलब नील, तो नील दर्पण भी याद रखना है, ठीक है। तो नील दर्पण से इंडिगो रिवोल्ट बंगाल, बंगाल में आपका हुआ, यहाँ विष्णु और दिगंबर, दिगंबर विश्वास, ये दोनों के दोनों नाम इंपॉर्टेंट है। Leaders very very important, directly पूछे जाएंगे, places are very very important. तो अगेन 21 स्टार टेबल, सारे के सारे 21 स्टार हैं, पेजेंट, सिविल, सबके सब, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिगो रिवोल्ट हुआ, डेक्कन रिवोल्ट आपका महाराष्ट्र और इधर की तरफ है, ठीक है। रामोसी मूवमेंट, ठीक है, राम फड़के, राम फड़के, राम फड़के, तो रामोसी फड़के, वासुदेव बलवंत फड़के, ये आपका है रामोसी मूवमेंट 1879। ईयर ध्यान रहे ना रहे, बट ये रीजन्स और लीडर्स याद आपको रखने हैं, ठीक है। फिर बिजोलिया हुआ राजस्थान में, चंपारण यहाँ पे 1917 आपके गांधी जी आए थे, सबको पता है। खेड़ा गांधी जी एंड पटेल। मोपिला एक जगह है आपकी केरला में, तो मोपिला केरला में आया, यहाँ के दोनों के दोनों नाम याद रखते हैं, सैयद अली एंड सैयद फैजल, ठीक है। बारदोली, बारदोली में बार में सरदार, सरदार का जो टाइटल दिया गया था बारदोली सत्याग्रह 1928, तो खेड़ा में 1918 और 10 साल बाद, खेड़ा के 10 साल बाद बारदोली, पटेल जी थे दोनों में गांधी जी के साथ, ठीक है।
Sushi is sweet dust, yes. Gulshan good morning, कोई नहीं लेट हो गए बट आ गए, वेरी इंपॉर्टेंट। देखो सुशी क्या है, कुछ नहीं है, ये मेंस के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। सेल्फ सफिशिएंट विलेजेस का कैरेक्टर है, यूनिफाइड, इकट्ठे होके रहते थे, ठीक है, और इंटीग्रेटेड, आइसोलेटेड, ठीक है, ये ध्यान रखना है बस। मेंस के हिसाब से है, वैसे कुछ काम का नहीं है। यस, बारदोली, बारदोली में उनको सरदार का टाइटल मिला था, ठीक है, बार में सरदार, मतलब funny trick, no offence to anybody. सारी नहीं ट्रिक्स बनाई जाती हैं तो उसमें सारों के सारों का कोई मीनिंग नहीं होता, किसी का मीनिंग होता है, किसी का मीनिंग नहीं होता, ठीक है, SH ऐसा कोई वो नहीं है, ठीक है। चलो अब आया तिभागा। तिभागा क्या होता है, 1/3, तीन भाग करके 1/3 इसमें दिया जाता था बंगाल में, ठीक है। यहाँ पे नयामत अली एंड कंपरण सिंह, ये ध्यान रखेंगे। तेलंगाना में भी आपका हुआ यूपी किसान सभा, अवध किसान सभा, इक्का मूवमेंट, ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है। तो यूपी किसान सभा में आपका नाम है इंद्र नारायण द्विवेदी एंड गौरी शंकर मिश्रा, बार बार पूछे जाते हैं। गौरी शंकर मिश्रा, इंद्र नारायण द्विवेदी यूपी की जो किसान सभा है। इक्का की जो है अवध वाली, यहाँ पे मद्रासी पासी, मदारी पासी, सॉरी मदारी पासी, ठीक है। मदारी पासी में क्या है आपका इका, ठीक है, एक मदारी, एक मदारी, ठीक है, एक इका मदारी, एक मदारी, तो एक मदारी आपका है अवध, अवध में आपका बाबा रामचंद्र, ठीक है, और रामोसी में था फड़के, राम फड़के थे, ठीक है, और यहाँ पे अवध, अवध में भी रामचंद्र, अवध जो सबसे पहले और सबसे लास्ट में भी कैप्चर किया गया था वहां पे रामचंद्र, ठीक है। अब हमारे आएंगे ट्राइबल मूवमेंट्स। ट्राइबल्स में भी यही है, सारे के सारे कौन कौन सी ट्राइब्स हैं, कौन कौन से लीडर्स थे, क्या इनके कॉजेज थे, कॉजेज में अलग अलग रहेंगे, ठीक है। तो चौर अपराइजिंग हुई थी आपकी, ये मतलब रेवेन्यूज और इन सब से इन जनरल क्या था कि उनपे जो हार्डशिप चल रही है, ठीक है, ट्राइब्स हैं आइसोलेटेड रहते थे, उनमें जाके ब्रिटिश इंटरफेयर करने लगे, उनसे रेवेन्यू लेने लग गए, उनके फॉरेस्ट का डिग्रेडेशन कर दिया, ठीक है, उनकी लैंड लेके बाहर वालों को दे दी, इस टाइप से, तो वो उसके अगेंस्ट जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है।
यस, हाँ जी Meenakshi, very very good. Stagnant में भूल गया था, यस ठीक है, एच से कुछ नहीं है, stagnant, very good, thank you. तो ये आपके हैं। अब हमारा यहाँ पे आता है भील। भील जो है भील सेवा करते थे, ऐसे याद रखना, भील सेवा करते थे। तो भील का है सेवाराम जो आपका लीडर्स है। होज रामोसी, रामोसी में यहाँ पे फिर से आपका आ रहा है, तो यहाँ पे जो रामोसी पीजेंट फोर्स है और ये रामोसी, ठीक है, चित्तूर सिंह, प्रताप सिंह, तो चित्तूर सिंह याद रखना है, ठीक है। राम ट्राइबल मूवमेंट्स वाले में रामोसी पीजेंट मूवमेंट वसुदेव बलवंत फड़के, ये महाराष्ट्र के हैं, जबकि ट्राइबल्स में तो ये मैंने याद रखा था कि राम चित्त में बसते हैं, ठीक है। तो ट्राइबल्स वाले जो राम हैं वो चित्त में बसते हैं, तो रामोसी चित्तूर सिंह, ठीक है। कोहलीज जो थे ये इनके फॉरेस्ट खत्म कर दिए गए। अहोम, अहोम को कहाँ पे है ये मुझे बताओ, कौन से स्टेट में है Ahoms, which state? Bhils from Rajasthan, yes Deepti. तो अब ये आपके आ गया, तो यहाँ पे और फिर चलो ठीक है, ब्रिटिश ने ऑक्यूपाई कर लिया। खासी, तिरुत सिंह, खोल, बुद्धू भगत, बुद्धू भगत याद रखना है, ठीक है, तिरुत सिंह याद रखना है। सिद्धू और काहनो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट संथाल्स के। नयडा, रूप सिंह कोई काम का नहीं। बुयुन जुगांग जुन, ठीक है ठीक है ठीक है, कच्चा नंगा ये देख लेना। मुंडा, बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा याद रखना है, सिद्धू कान्हो याद रखना है, बुद्धू सिंह याद रखना है, तिरुत सिंह, ठीक है। Buddhu Bhagat, Khol. Assam, yes Assam is the right answer, Assam याद रखेंगे, ठीक है। वन सेकेंड, ठीक है। इसके बाद ये जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बता ही रहा हूँ आपको। भील्स में आए, ओरांग्स में आए, ठीक है। खोया, खोया और रंपा, ये है अल्लूरी सीताराम राजू 1922 से 24, ठीक है। खोयाज और रंपा आपने कहा है आंध्र प्रदेश के, तो ये ध्यान रखेंगे। नागाज में इंपॉर्टेंट नाम है रानी गेंडलुई, इनको पकड़ के जेल में डाल दिया गया था और 1947 आजादी के बाद इनको नेहरू जी ने छुड़वाया था, one of the youngest leader, ठीक है। Good morning Nikhil. अब ये हो गया, नागाज आ गए, इनको पकड़ दिया गया, इनके नाम आ गए, ठीक। अब उसके बाद अपने और कौन कौन से आते हैं, देखो सिविल रिवोल्ट्स, पीजेंट हो गए, ट्राइबल हो गए, सिविल। सिविल्स में क्या थे जो मतलब नॉर्मली जो रहते थे। सबसे पहले सन्यासी रिवोल्ट आता है, सन्यासी रिवोल्ट बंगाल 1780, क्रोनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Then कट्टाबोमम, ये भी ठीक है, चलो छोड़ो। इंपॉर्टेंट सन्यासी, पैक रिवोल्ट, वेलुथम्पी और ये कित्तूर और पागलपंती, ठीक है। पागलपंती भी आपका, पागलपंती कौन से स्टेट में है ये आपके लिए सवाल है अगेन।
यहाँ पे अपना देखो पैकाज जो थे, पैक रिवोल्ट है उड़ीसा में, ठीक है। वेलुथम्पी, दीवान वेलुथम्पी ट्रावनकोर के होते थे, तो ये Travancore. And Kittur Singh, K for Kittur, K for Karnataka, ठीक है। फिर जो लास्ट में इंपॉर्टेंट अपने आते हैं कुका, कुका थे पंजाब के, तो पंजाब में कुका, भगत जवाहरमल एंड श्यान साहिब, ये इंपॉर्टेंट नाम है। डायरेक्टली पूछा जाता है कि Kuka revolt is associated with Pagalpanthi, Bengal, Bengal, yes Pagalpanthi का बंगाल है, सही जवाब, ठीक है, बंगाल। तो फिर अपना जैसे कुका है, कुका में भगत जवाहर याद रखना है। गडकरीज, गडकरी है नितिन गडकरी, तो ये अपने कोल्हापुर महाराष्ट्र में अपने होते थे, ठीक है। ये हो गया, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मार्क कर दिए हैं, कुछ जो ट्रिक्स हैं वो मैंने बता दी है, देख लेना। Then आपके आते हैं socio religious movements in 19th and 20th century. यहाँ से सवाल आता ही आता है। अब मैंने 2-3 दिन पहले भी डाला था आत्मीय सभा। देखो आत्मीय सभा, ब्रह्म समाज, ये दोनों के दोनों के फाउंडर राजा राम मोहन रॉय कंसीडर किए जाते हैं, ठीक है। बट जैसे ये सबसे पहले बनी आत्मीय सभा 1815 1828, then ये दोनों तो इंपॉर्टेंट है। फिर आपकी आती है तत्वबोधिनी, ये सवाल आया था तत्वबोधिनी सभा HCS में, तत्वबोधिनी ये बनाई है देवेंद्रनाथ टैगोर, कलकत्ता 1839, ठीक है। तो आत्मीय सभा, ब्रह्म समाज, देवेंद्रनाथ, ठीक है, देवेंद्रनाथ की तत्वबोधिनी, ये तीनों याद रखेंगे, ठीक है। और धर्म सभा है राधाकांत देव की, याद रह जाए तो ठीक है, राजा राम मोहन रॉय के साथ ही राम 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 राधा, ठीक है, राम और राधा, वैसे कृष्ण के साथ राधा आती है बट यहाँ पे राम के साथ राधा आ रही है, तो इन्होंने धर्म सभा बना दी, <clears throat> धर्म सभा बना दी। उसके बाद अपने क्या आते हैं, ये दो तीन और नाम है, बस हल्का सा देख लेंगे। बॉम्बे में आपका आ रहा है परमहंस मंडली, ये इंपॉर्टेंट है, दादोबा पांडुरंग, ये सवाल बनेगा। बॉम्बे परमहंस मंडली, ठीक है, हंसों का मंडल कहाँ पे आया, बॉम्बे में, पांडुरंग, ठीक है, पांडु, पांडु बोलते हैं, पांडुदेव, ठीक है, हंस आपके पांडुदेव, परमहंस पांडु, पीपी परम पांडु, ठीक है। तो बॉम्बे, बॉम्बे वाले पांडु टर्म भी यूज की जाती है बॉम्बे में ही, तो दाडोबा पांडुरंग ये हो गया। नामधारी राम सिंह के थे, राधा स्वामी तुलसीराम का था, ठीक है। ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया केशव चंद्र सेन, ये इंपॉर्टेंट है, तो केशव चंद्र सेन जी ने बनाया था ब्रह्मो समाज। प्रार्थना समाज, ये आत्माराम पांडुरंग का है, अगेन प्रार्थना समाज बॉम्बे, तो पांडु पांडु बॉम्बे, प्रार्थना समाज, परमहंस मंडली, ठीक है। Arya Samaj Swami Dayanand Saraswati, very very important.
न्यूयॉर्क में आपकी बनाई गई थियोसोफिकल सोसाइटी, दोनों नाम इंपॉर्टेंट है, HP Blavatsky and colonel HS Olcott. इन्होंने 1875 में, ठीक है, 57 में तो अपना रिवोल्ट हुआ, 1875 में यहाँ पे बनाई गई है साधारण ब्रह्मो, सॉरी ये 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया। तो ये क्या था बेसिकली, मतलब बाहर वालों ने बनाई थी। इसमें एनी बेसेंट भी आपकी थी जो कि first female president of Congress, ठीक है, ये आपका हो गया। Then हम देखें इसमें बाद में उसके 3 साल बाद आपका बनाया साधारण ब्रह्म समाज आनंद मोहन बोस। ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय, साधारण लगा दिया तो आनंद। आनंद मूवी में जो अपना वो है राजेश खन्ना, तो राजेश खन्ना बड़ा ही साधारण सा आदमी था, उसको बीमारी हो गई, कैंसर हो गया, फिर वो हो गया था। Annie Besant 1970, very good Anil, thank you. अब हमारे यहाँ पे आगे, अब यहाँ पे अलग अलग देखो education societies, Deccan education society, Mohammedan education society. Mohammedan बनाई गई थी अलीगढ़ में और सर सैयद अहमद खान, ये ध्यान रखना है, ठीक है। डेक्कन वाली अगरकर, अजीत अगरकर है तो डेक्कन वाली अगरकर। दो एजुकेशन सोसाइटी है पुणे में डेक्कन, अलीगढ़ में मोहम्मदियन, ये हो गई। चलो ठीक, यहाँ पे कुछ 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 है इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्या है आपका, Ramakrishna Mission Belur, Swami Vivekananda and Servants of India Society, Servants of India Society, Indian Society, Gopal Krishna Gokhale. ये सवाल बार बार पूछा जाता है। तो गोखले जी आपके सर्वेंट थे, मैंने तो ऐसे ही याद रखा था कि गोखले जी सर्वेंट है, और स्वामी विवेकानंद का तो सबको पता है, रामकृष्ण मिशन, ये तो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद पुणे में आपका पूना सेवा सदन बना था, तो यहाँ पे रामाबाई रानाडे, जेके देवाकर ये थे। Social service league NM Joshi, ठीक है, जोशी साहब ने सोशल सर्विस की लीग बनाई थी, ये आपके बॉम्बे में है, ठीक है। सर्वेंट्स आपके गोखले जी हैं और लीग आपकी है। देखो फैक्ट्स होंगे, याद करने पड़ेंगे, सवाल यहीं से पूछे जाते हैं, इनको अवॉइड नहीं कर सकते, ठीक है, करने हैं तो करने, ठीक है। फिर सेवा समिति इलाहाबाद में बनी थी, कुंजरू ने बनाई थी सेवा समिति कुंजरू। सारे इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने बता दिया। अब इसमें अलग अलग जो अपने इंपॉर्टेंट सोशल रिलीजियस, स्वामी सहजानंद ने भी किया था, ठीक है। राजा राम मोहन रॉय 1772 में इनका जन्म हुआ, वेस्ट बंगाल। इन्होंने आत्मीय सभा बनाई, ब्रह्म समाज बनाया, ठीक है। और सती, इनके हुआ क्या था कि पड़ोस में एक औरत सती हो गई थी, तो उससे रिलेटेड इन्होंने लिखा था और इसके अगेंस्ट भी काफी प्रोटेस्ट किए थे, और बाद में विलियम बेंटिक के साथ मिलके इन्होंने इसको एबॉलिश भी करवा दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रह्म समाज और आपका आत्मीय सभा, ये जो जर्नल लिखते थे उसका नाम था शब्द कौमुदी, ये याद रखना है। शब्द कौमुदी किसकी थी? राजा राम मोहन रॉय की। उसके बाद आपके आते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर। इन्होंने ब्रह्म समाज की तो ये जो लीडरशिप है उसको टुक ओवर किया। तत्व बोधिनी सभा 1839 ये बनाई, तत्व बोधिनी पत्रिका बनाई, और बाद में इसको अमलगेट मतलब अमल आपस में मिल गए, ठीक है। तो देवेंद्रनाथ तत्व बोधिनी, बोधिनी तत्व बोधिनी देवेंद्रनाथ की है, ये याद रखेंगे। सभा और पत्रिका दोनों के दोनों ही। उसके बाद हमारे आए केशव चंद्र सेन, इन्होंने स्टार्ट करी ब्रह्म बोधिनी पत्रिका, ठीक है, जर्नल फॉर वुमेन। तो बोधिनी बोधिनी बड़ा चल रहा है यहाँ पे बौद्ध, ठीक है। रेडिकल रिफॉर्म्स इन्होंने सजेस्ट किए, जैसे कि भाई कास्ट नेम को छोड़ दो, इंटरकास्ट मैरिज करो, विडो रीमैरिज करो, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है कि दो है, एक तो ओरिजिनल ब्रह्मो समाज है, उसको अपन बोल रहे हैं आदि ब्रह्मो समाज, और दूसरा ये यहाँ पे आ रहा है ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया, ठीक है, एस्टेब्लिश बाय केशव चंद्र सेन 1866। साधारण ब्रह्मो समाज, आदि ब्रह्मो समाज, और तीसरा क्या आ रहा है ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया। तीनों के तीनों सेपरेटली याद रखने हैं। अब यहाँ पे नेटिव मैरिज एक्ट आया 1872 में। यहाँ पे सिविल मैरिज एक्ट यानी मिनिमम एज ऑफ मैरिज की जो आपकी है वो 18 के आसपास फिक्स कर दी गई थी। अभी क्या है 18 एंड 21। साइंटिफिकली स्पीकिंग ये जो एज है ये गलत है। बॉयज की 18 होनी चाहिए, फीमेल्स की 21 होनी चाहिए, ठीक है। Can anyone tell me the reason why I am saying this? अभी क्या है, गर्ल्स की 18 है, बॉयज की 21 है, तो ये उल्टा क्यों होना चाहिए? आत्माराम पांडुरंग ने तो बना ही दिया था प्रार्थना समाज बॉम्बे में, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती, तो ये जो आपके थे इनको बोला जाता था मुल्ला शंकर। एक ये याद रखना है, ओरिजिनली मुल्ला शंकर, इन्होंने आर्य समाज बनाया बॉम्बे में, ठीक है। लिखा गया था सत्यार्थ प्रकाश, ये बहुत ही फेमस बुक है सत्यार्थ प्रकाश, स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज। आज के टाइम पे भी आर्य समाज बहुत सारे इसको वो करते हैं। Bodhini means women in Bengali. Thank you Jakhar, it's a new thing to learn. Okay, अभी आंसर नहीं आया किसी का भी इसका। फिर आपका स्वामी विवेकानंद जी, स्वामी विवेकानंद जी क्या थे? स्वामी ओरिजिनली नरेंद्रनाथ दत्ता इनको बोला जाता था। रामकृष्ण मिशन इन्होंने बनाया 1887, ठीक है।
निभा कह रही पहली बार सुनी ये बात। चलो इसके पीछे का रीजन अपन बताएंगे क्लास के बाद। अब यहाँ पे जैसे lower caste movement very very important, Satyashodhak Samaj, triple S, triple S किसका है? ज्योतिबा फूले, 1873, ठीक है। उसके बाद अपना ये बना, चलो ठीक है। फिर आपका आता है SND, Araivipuram, ये साउथ के जितने भी मूवमेंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट रहते हैं। SNDP very very important, SNDP से ही नाम है, श्री नारायण धर्म परिपालन योगम मूवमेंट, केरला का, ठीक है। अरईपुरम भी केरला का, ये भी श्री नारायण गुरु का है, ये भी श्री नारायण गुरु का है। डिप्रेस क्लास मिशन सोसाइटी, ये पूछा जाता है UPSC में, बार बार पूछा जाता है ये सवाल। सोसाइटी जो है डिप्रेस क्लास मिशन सोसाइटी, ये है शिंदे की, ठीक है, बॉम्बे में। जस्टिस पार्टी मूवमेंट, ये आपका तमिलनाडु मद्रास में आता है, यहाँ पे मुदलियार, चेट्टी, नायर सबने मिलकर बनाई है। बहिष्कृत हितकरणी सभा, हितकर अंबेडकर, हितकर कर कर अंबेडकर, हितकर अंबेडकर, ठीक है, तो हितकरणी सभा है Ambedkar. Woman is ready to carry child after 21। Indian society में ओल्ड गर्ल से मैरिज नहीं होती तो मे बी बॉयज की भी ऑटोमेटिकली फिर 21 में ही होगी। चलो ठीक है, हो गया डिस्कशन, अब <laughs> इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। चलो, हितकर अंबेडकर, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। EV Ramaswamy Periyar, ये डायरेक्टली सवाल आएगा, ठीक है। सेल्फ रिस्पेक्ट रामास्वामी नायकार। हरिजन सेवक संघ, हरिजन नाम जो है वो जैसे दलित, दलित बोला जाता है, तो दलित मतलब क्या होता है? एनसीईआरटी में लिखा हुआ, तो दलित का मीनिंग आप बताओ, ये करो कमेंट, ठीक है। What is the meaning of Dalit? इनको नाम दिया गया हरिजन, किन्होंने? महात्मा गांधी जी ने दिया था, ठीक है जी, दे दिया। अब ये हो गया अपने। Then हम देखते हैं फ्रीडम स्ट्रगल। फ्रीडम स्ट्रगल में अपना देखो रिवोल्ट ऑफ 1857, तो यहाँ पे आपके लॉर्ड कैनिंग थे, कॉजेस क्या थे सारे के सारे, पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल, ये अपने अलग अलग तरीके के रहेंगे। नाना साहेब थे, उनकी पेंशन बंद कर दी गई थी, अवध को एनेक्स कर लिया गया on the name of maladministration, ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है, ठीक है। पॉलिटिकल तो ये हो गए। फिर जो हमारे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में आ रहे हैं, सतारा जब संबलपुर सबको एनेक्स कर लिया गया था डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में, ये हो गए पॉलिटिकल। इकोनॉमिकल क्या है, आपने टैक्सेस बहुत सारे लगा दिए, एविक्ट कर लिया, निकालने लग गए बाहर, डिस्क्रिमिनेटरी तारीफ। हरि मतलब भगवान, भगवान के जन, डिप्रेस्ड, यस। दलित का मतलब होता है ब्रोकन, ठीक है, दलित टर्म्स मीन्स ब्रोकन, ये हो गए। चलो ठीक है। अब यहाँ पे ब्रिटिश सोशल रिफॉर्म्स में इन्होंने देखो बहुत सारे रिफॉर्म्स भी लिए थे, ईयर याद रखने। देखो सवाल ये आएगा, सती सबसे पहले सती अबोलिश करेगी, फिर विडो रीमैरिज करेगी, फिर चाइल्ड रीमैरिज का एक्ट आया था। क्रोनोलॉजी ये है, याद कैसे रखेंगे? देखो एक औरत जो है वो सती होने जा रही थी, क्यों सती होने जा रही थी? उसका पति मर गया, पहले तो उसको रोका कि भाई सती मत हो, ठीक है जी नहीं हुई, 1829। फिर उसकी रीमैरिज करी, विडो थी तो रीमैरिज करनी जरूरी है, अब रीमैरिज करी है तो उसको बच्चा होगा, फिर उसकी जो चाइल्ड मैरिज है उसको रोकना पड़ेगा। तो क्रोनोलॉजिकली सबसे पहले सती है, फिर विडो रीमैरिज है, फिर चाइल्ड रीमैरिज से रिलेटेड, चाइल्ड मैरिज रीमैरिज नहीं, चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड, ठीक है। तो तीनों की क्रोनोलॉजिकली ऐसे याद रखने हैं, 1829, 1856। अच्छा, चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड आया था, उसका सन किसी को याद है तो कमेंट कर दो। मिलिट्री में जो सोल्जर्स थे उनकी सिचुएशन बहुत बुरी थी। इमीडिएट कोच जो बोला जाता है, जैसे एनफील्ड राइफल्स हम बोलते हैं, ठीक है, वो उनपे वो लगा दिया गया था। जैसे गाय का वो बोला जाता था कि भाई मतलब उसका चूने में वो मिला हुआ है, या फिर राइफल जो है उनको मुंह में लेके आप हटाते थे, तो वहां पे बोला कि गाय का इसमें मांस लगा हुआ है, और बोला कि सुअर का मांस लगा हुआ है। गाय पवित्र होती थी हिंदुओं के लिए, सुअर अपवित्र होता था मुस्लिम्स के लिए। तो पवित्र चीज को भी नहीं खा सकते, अपवित्र चीज को भी नहीं खा सकते, ठीक है। तो दोनों तरफ से गड़बड़ हो गई। तो इन्होंने इमीडिएटली ये रिवोल्ट होने लग गया। स्प्रेड कैसे हुआ? March 29, 24th infantry, native infantry, very very important, Mangal Pandey, इसने हुक्सन और बॉग दोनों को मार दिया। चलो अब वहां से मेरठ, मेरठ में ये शुरू हुई आपकी 10 मई 1857। ये डेट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इन्होंने मतलब ऑर्डर मानने से मना कर दिया, बहुत सारे लोगों को पकड़ भी लिया गया, बट then आपको मतलब बोल रहे हैं कि भाई मारो फिरंगियों को, चलो यहाँ से एक म्यूटिनी जो हम बोल सकते हैं, म्यूटिनी क्या होता है? विद्रोह। तो सिपोय म्यूटिनी, सिपोयज का विद्रोह, ये शुरू हो गया। चलो ठीक है, अब ये इंपॉर्टेंट डेट है। दिल्ली में शुरू हुई आपके 11 मई 1857। फिर कानपुर, कौन कौन थे यहाँ पे? यहाँ पे जैसे दिल्ली में अपने पास है, ठीक है, बहादुर शाह जफर तो होते ही थे, बख्त खान इनका कमांडर जनरल होता था, शाह जॉन एंड निकोलसन यहाँ पे होते थे, ठीक है। हडसन, मैंने आपको बताया था हडसन ने बेटे पे गोली मार दी थी, Hudson killed the son of son, head पे गोली मारी थी किसके सन के? बहादुर शाह जफर के, पॉइंट ब्लैंक, ठीक है। 1929 सती का तो 1929 ही बोला जाता है वैसे, 1920, अच्छा सॉरी, चाइल्ड मैरिज का यार मुझे भी याद नहीं है, 1929-30 कुछ भी हो सकता है, I am not sure. Kanpur में थे नाना साहेब और कोलिन कैम्पबेल, ठीक है, कैंप लगा हुआ है कानपुर में, कैंप कानपुर। लखनऊ में Begum Hazrat Mahal, again Colin Campbell. Jhansi, Jhansi में मैंने क्या बताया था, रोज लेके ह्यूग रोज गए थे कि जी आप झांसी दे दो, तो रानी लक्ष्मीबाई ने उनका रोज मना कर दिया कि नहीं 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 चाहिए, और फिर विद्रोह शुरू हो गया, ठीक है। ह्यूग रोज ने ही कहा था कि रानी झांसी ही थी सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पावरफुल जो लड़ी थी, ठीक है। जगदीशपुर में आपके आ रहे थे कुंवर सिंह, अमर सिंह, ये याद रखने, बिहार के ये लैंडलॉर्ड्स होते थे, जमींदार होते थे। अब देखो हुआ क्या, किसके साथ क्या क्या हुआ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहादुर शाह को पकड़ के डिपोर्ट कर दिया गया रंगून, 1862 में मर गया। उसके बेटे को भी गोली मार दी गई। नाना साहिब को भी, बेगम हजरत महल, ये सब भी किसी न किसी तरीके से मतलब पकड़े गए, मारे गए। तात्या टोपे, ये एस्केप टू नेपाल, ना ना इसका तो ये है, Tatya Tope was captured and executed. Nepal में आपके खान बहादुर खान I think ये चले गए थे, ठीक है। फिर Rani Lakshmibai died in the battlefield, Kunwar Singh wounded and died, Hugh Rose ये अपन ने देख लिया। The best and the bravest military leader of the rebel, ये पूछा जाए तो रानी लक्ष्मीबाई। किसने कहा था? ह्यूग रोज। रोज लेके कौन गए थे? ह्यूग रोज, ठीक है, ये हो गया। अदर इंपॉर्टेंट लीडर्स और उनकी लोकेशन, खान बहादुर खान बरेली, मौलवी अहमदुल्ला, ठीक है, ये भी बरेली से थे। फैजाबाद, सॉरी फैजाबाद, शाह डंका शाह फैजाबाद, मोहम्मद मौलवी अहमदुल्ला भी फैजाबाद से हैं, मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद, ठीक है। फिर ये हो गया देवी सिंह, चलो ठीक है। कॉजेज ऑफ फेलियर, देखो किसी को कुछ नहीं पता कि क्या करना है, बट सब परेशान थे तो इसलिए इसके अगेंस्ट आ गए थे, ठीक है। इन्हें या डिसयूनिटी था, lack of complete nationalism, Scindia Holkar, ये भी सब अलग अलग तरीके से लगे हुए थे, कोई कोऑर्डिनेशन नहीं था, और ब्रिटिश सुपीरियर थे, सुप्रीम थे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये अपने मेंस के हिसाब से अपने को इसका कुछ भी नहीं लेना देना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी बहुत ज्यादा देखने को मिली है। अब अगर अपन बात करें नेचर ऑफ रिवोल्ट, तो मेनली दो तरीके के नेचर की बात करी जाती है कि भाई या तो ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस थी या फिर नहीं थी। तो एक तो सिपाही म्यूटिनी, कि वो लोग दुखी थे, खड़े हुए, सबकी अपनी अपनी इंडिविजुअल ग्रीवेंसेस थी। सर सैयद अहमद खान और ये इन्होंने बहुत सारों ने ये रखा कि भाई ये सिपाही म्यूटिनी थी 1857 का रिवोल्ट। बट कई जैसे कार्ल मार्क्स, वीडी सावरकर, इनकी बुक्स आएंगी, ये दोनों ध्यान रखनी है, कार्ल मार्क्स और वीडी सावरकर की। पणिकर ये क्या कह रहे हैं कि it was a national struggle not limited only to the sepoy mutiny. यहाँ पे आपके सारे के सारे अलग अलग और भी बहुत सारे लोग आ रहे हैं, जमींदार भी आ रहे हैं, आपके रूलर्स भी आ रहे हैं, ठीक है। सिविल और जो पेजेंट रिवोल्ट भी पहले हो रहे थे उन्होंने भी कहीं ना कहीं सपोर्ट किया, ठीक है।
तो ये दो व्यू अपने आते हैं मेंस के हिसाब से, आप इसको याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट बुक्स, दो बुक यहाँ पे आपकी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। First Indian war of independence and the India war of independence, ये है सावरकर की। फर्स्ट इंडियन अगर आए, फर्स्ट इंडियन लिखी है कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। कार्ल मार्क्स बहुत सोशियोलॉजी के बहुत ही फेमस थिंकर्स हैं। इनकी जो थ्योरीज हैं हैव्स एंड have nots की, इकोनॉमिकल डिटर्मिनिज्म, ठीक है, have have nots, economical determinism जो एक थ्योरी है, इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म, डिटर्मिनिस्टिक, यानी हर चीज जो है वो इकोनॉमी चलाती है, ठीक है। किसी भी चीज को देख लो तो कहीं ना कहीं कोर में आपकी इकोनॉमी ही मिलेगी। ये दो बुक याद रख लेना, बाकी पढ़ लेना, ठीक है। फिर देखो अलग अलग यहाँ पे ओपिनियंस आते हैं कि भाई it was unpatriotic, ठीक है, हाँ, neither first nor national and nor a war of independence, ये किसने कहा था? RC Majumdar. ये याद रखेंगे। VD Savarkar का याद रखेंगे कि it was the first war of independence. सवाल आता है first Indian war of independence book किसने लिखी? Karl Marx. But first war of independence किसने बोला था? VD Savarkar. देखो इंपैक्ट क्या हुआ, इंपैक्ट ये हुआ ब्रिटिशर्स को रियलाइज होना शुरू हो गया कि भाई हम जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, अपना कंट्रोल कम करो। तो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका तो कंट्रोल धीरे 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 इन्होंने हटाना शुरू कर दिया। क्राउन, ब्रिटिश क्राउन ने आपका यहाँ से कंट्रोल लेना शुरू कर दिया। अब यहाँ पे एक ऑफिस बनाया गया सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का, इसको एडवाइस करने के लिए 15 मेंबर काउंसिल्स आपकी बनाई गई। वाइसरॉय का ऑफिस आया, वाइसरॉय, फर्स्ट वाइसरॉय, ठीक है। आपके लिए सवाल है who was the first viceroy of India and the last, first comma last दोनों बताने हैं, ठीक है। तो ये वाइसरॉय का एक डेजिग्नेशन यहाँ पे आ गया। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स हटा ली कि उसकी वजह से सारे के सारे परेशान हो गए थे और उन्होंने रिवोल्ट करना शुरू किया था, तो इसको हटाओ। डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी, यहाँ पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी थी, एक चीज से इनको रियलाइज हो ही गई है कि ये दोनों साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, so let us divide them and rule. फूट डालो, ठीक है, और राज करो, फूट एंड राज करो की नीति, ये हो गया। अब इसकी वजह से ये हो गया, ठीक है। चलो अब यहाँ पे सारे के सारे कुछ काम करें। अब हम आते हैं 1885 से 1905। देखो अलग अलग फेजेस आपके चल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है मॉडरेट फेज। तो 1905 में जब अपना बंगाल विभाजन हुआ, पार्टीशन ऑफ बंगाल, उसके बाद हमारा आता है कैनिंग एंड माउंटबेटन।
ठीक है। Lord Canning first viceroy, Warren Hasting governor general of Bengal, ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग, विवान वो गवर्नर जनरल है बंगाल के, ठीक है, ओके। अब देखो अलग अलग सोसाइटी, जैसे जो अपनी 1885 आपके कांग्रेस बनी है, तो कांग्रेस से पहले बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे आ रही हैं, सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। लैंडलॉर्ड, देखो उस टाइम पे जो टैगोर्स थे वो बहुत बड़े लैंडलॉर्ड होते थे, तो उन्होंने ही लैंड होल्डर सोसाइटी बनाई द्वारकानाथ टैगोर ने, ठीक है, पहला तो ये। फिर बनी थी BIS BIS, William Adams, British India Society, फिर बनी बिया। इन दोनों को मिला के लैंड होल्डर और इसको मिला के ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन बिया, ठीक है। ये देवेंद्रनाथ टैगोर की है, पहले द्वारकानाथ की है, फिर देवेंद्रनाथ टैगोर की है। सबसे पहले बन रही है उधर की तरफ, ऊपर की तरफ बंगाल में ही, क्योंकि वहीं पे सबसे ज्यादा एक्टिव रहते थे। 1837, 1839 जो पूछी गई थी, ठीक है, 1851। Then आपका आता है मद्रास नेटिव एसोसिएशन, ये कहाँ पे बनी है? मद्रास में। बॉम्बे एसोसिएशन, ठीक है, जगन्नाथ शंकर शेठ। फिर है ईया, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, बिया तो आएगी थी, इन दोनों को मिला के। ईया क्या है? ईस्ट इंडिया में आपके रहते थे दादा भाई नेहरू जी, मैंने तो ऐसे याद किया था, ईस्ट इंडिया आते ही दादा भाई नेहरू जी, ठीक है, तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन दादा भाई नेहरू जी। पूना जो सार्वजनिक सभा है पुणे में बनी थी, जोशी, रानडे, चिपलुंकार, इन तीनों ने बनाई। Indian Society, Indian League, Indian Association, ये ध्यान रखें। इंडियन लीग जो है, इंडियन प्रीमियम लीग IPL का मैच होता है तो शिशिर कुमार घोष, ठीक है, SKG, तो Indian Premium League Shishir Kumar Ghosh and Anand और सुरेंद्र, ये जो दोनों थे इन्होंने मिलकर बनाई थी इंडियन एसोसिएशन। एसोसिएशन बनी है दो लोगों की, दोनों की एसोसिएशन है, Surendranath Banerjee, SN Banerjee, Banerjee and Bose, ठीक है। Good morning Swapnil, okay, ये हो गया। अब आएगा चारी चार्लू अय्यर, चारी चार्लू और अय्यर, इन्होंने क्या बनाया? मद्रास महाजन सभा, इंपॉर्टेंट। फिर तीन यहाँ पे आएंगे, मेहता, तिलांग और तैयब जी। तो चारी चार्लू अय्यर, मेहता, तिलांग, तैयब जी, इन्होंने 1884 और 85 जस्ट पहले ही, ठीक है, 1885 से जस्ट पहले Madras Mahajan Sabha and the Bombay Presidency Association, दोनों ध्यान रखेंगे। Then आपका आई है इंडियन नेशनल कांग्रेस INC 1885 A Hume, ये आपके ब्रिटिश सिविल सर्वेंट होते थे, इनके साथ मिलकर। तो यहाँ पे दो थ्योरीज आपकी चलती हैं, लाइटनिंग कंडक्टर, ठीक है, और सेफ्टी वॉल।
लाइटनिंग कंडक्टर क्या बोलता है कि भाई जो इंडियंस हैं उन्होंने कांग्रेस को as a lightning conductor use किया इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस को अचीव करने के लिए, इंडियन इंडिपेंडेंस को अचीव करने के लिए। Then यहाँ पे आपका आता है दूसरा कि भाई नहीं, ये सेफ्टी वॉल थी कि भाई ब्रिटिशर्स ने कांग्रेस को यूज किया एज ए सेफ्टी वॉल कि दोबारा से 1857 जैसा रिवोल्ट ना हो जाए। But more appropriate lightning conductor क्यों? Finally India got independence. भूमिका, do we need to remember years? कुछ कुछ ईयर्स तो आपको याद रखने पड़ेंगे। देखो cost benefit analysis is very low, जो याद रह जाए, जिसका याद रह जाए ठीक है, नहीं याद रहे तो भी ठीक है। क्यों? क्योंकि वो वाले जो ईयर्स हैं, most of the students, 95-98% of the students will not be able to remember the years. ठीक है, तो वही इजी सवाल गलत नहीं करना है, वो थोड़ा टफ की कैटेगरी में हो जाएगा, कुछ ऐसे ही पूछ ली। बट अब कांग्रेस है 85, ये याद रखना है, 84, 85, मद्रास है 84, ये याद रखना है, बॉम्बे है 85, ये याद रखना है। ठीक है, सारे याद नहीं रखने बट इंपॉर्टेंट तो याद रखने ही पड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले देखो पुणे में होने वाली थी बट वहां पे प्लेग हो गया, तो पुणे वाले प्लेग से रिलेटेड भी एक नाम आता है जिनको मारा गया था, चापेकर ब्रदर्स ने मारा था। क्या नाम था उनका? ब्रिटिश ऑफिसर थे, उनका नाम क्या था? ठीक है, वो बताइए। अब यहाँ पे आकर आपका आ गया, पुणे में आउटब्रेक हो गया था कॉलरे का, तो इसमें बॉम्बे इसको शिफ्ट कर दिया गया। पहला सेशन आपका हुआ Gokuldas Tejpal Sanskrit college and headed by WC Banerjee. 72 delegates आए। हर साल मिडिल क्लास का इसको बोला जाता है कि भाई अभी तक जो पॉपुलर पार्टिसिपेशन है कांग्रेस में वो तो नहीं हुआ है। 2 डेकेड्स तक मॉडरेट रहे, डिमांड करते रहे। कौन कौन सी डिमांड? PPP, prayer, petition, ठीक है, और ये सब न्यूज़पेपर पे डाल के ये करते रहते थे। तो मॉडरेट लीडर्स आपको पता होना चाहिए, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, देख लेना। ठीक है, नौरोजी, ए ह्यूम, तैयब जी, रानाडे, बनर्जी, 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 मदन मोहन मालवीय, कृष्ण गोपाल कृष्ण गोखले, आनंद मोहन बोस, ठीक है, घोष, चारू, चार्ली, तेलांग, ये सारे के सारे आपके मॉडरेट लीडर्स हैं। <clears throat> ये जो डिमांड करते थे कि भाई हमारा पार्टिसिपेशन बढ़ाओ, पार्टिसिपेशन बढ़ाओ, इंडियंस का पार्टिसिपेशन बढ़ाओ। अब <clears throat> दो चीजें याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। डफर ने कहा कि डफर आप माइनॉरिटी हो, कांग्रेस को कहा कांग्रेस डफर है, माइनॉरिटी है, तो किसने कहा? डफरिन ने। <clears throat> Duffer को ही माइनॉरिटी कहते हैं। तो Congress is represents, INC represents only a microscopic minority, बहुत ही कम लोग यहाँ पे हैं। ठीक है, प्लेग कमिश्नर WC Rand, ठीक है।
ये ठीक है आपका आंसर WC रान, ठीक है। अब यहाँ पे आपका आ गया। अब ये डफर ने तो कहा था कि माइनॉरिटी हो, कर्जन बोला कर गुजरो, कर गुजरो, कर गुजरो मतलब कांग्रेस की ऐसे तैसे कर दूंगा, यही कर गुजरना है मुझे कि Congress is tottering to its fall and one of my great ambition while in India is to assist it to a peaceful demise. शांति से मर जाए, मैं यही चाहता हूँ कांग्रेस। तो कांग्रेस को कर गुजारेंगे, कौन बोल रहा है? कर्जन। और डफर बोल रहा है माइनॉरिटी, ठीक है। डफर्स, छोटे छोटे डफर्स तो माइनॉरिटीज हैं। तो ये दोनों स्टेटमेंट डायरेक्टली सवाल आते हैं, डफर एंड ये हो गया बैगिंग इंस्टीट्यूट और ये और ये, ठीक। फिर हमारा बंगाल में शुरू हुआ एक्सट्रीमिस्ट वाला जो फेज है। यहाँ पे बंगाल में जो आपका पार्टीशन था उसके अगेंस्ट, अब जो मॉडरेट थे वो चाह रहे थे कि लिमिटेड रहे बंगाल में, एक्सट्रीमिस्ट थे वो चाह रहे थे कि भाई बाहर भी निकले, डिमांड्स भी बढ़ाना चाहते थे। तो एक्सट्रीमिस्ट के आने का कारण क्या था? प्रेयर पिटिशन तो तब तक चल रही थी जब तक उनको लगता था कि ब्रिटिशर्स हमारे सुनेंगे, बट इनको रियलाइज हुआ कि ट्रू नेचर ऑफ ब्रिटिशर्स तो एक्सप्लॉइटेटिव है, ठीक है। इंटरनेशनल इन्फ्लुएंसेस भी होने लगे, वाइट सुप्रीमेसी भी डिमोलिश हो गई थी, ये हार गए थे, जैसे बोयर वॉर्स में हार गए थे, इटली में हार गए थे ब्रिटिशर्स। तो उसके बाद इन्हें लगा कि इनसे भी जीता जा सकता है। Then Japan 1905, ये सारे सवाल आते हैं, ठीक है। Boer war, Italy 1986, Boer wars IB, ठीक है, IBJ, तो ये ऐसे कैसे भी याद रख सकते हैं। Then Japan ने विक्ट्री करी रशिया पे 1905। तो उसके बाद और कर्जन है, कर्जन ने तो पार्टीशन करवा ही दिया था, इसकी जो पॉलिसीज हैं ये तीनों याद रखना है। कलकत्ता कोऑपरेशन एक्ट 1904, यूनिवर्सिटीज एक्ट 1905 और बंगाल 1905। तो 1905 पे क्या क्या आया था, कंपनीज बनी थी, ठीक है, बहुत सारी केमिकल कंपनीज और ये सब वो सब। इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट आया था, ये भी UPSC में सवाल पूछा गया है ऑलरेडी, प्रीवियस ईयर पेपर में भी अपन देखेंगे। अब यहाँ पे लाल बाल पाल सबसे फेमस आते हैं, प्रोमिनेंट एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स। तो देखो बाल गंगाधर तिलक, इनको बोला जाता है लोकमान्य तिलक। इन्होंने दो मैगजीन निकाली थी, केसरी और मराठा। मराठा मराठा में नहीं थी, उल्टी है, केसरी मराठा में है, मराठा आपकी इंग्लिश में है। ये Ganpati festival, Shivaji festival organise करा के कहते थे कि लोग आए, इकट्ठा हुए, रिलीजियस हार्मोनी बनाई जाए। बट ये थोड़ा सा बैकफायर कर गया था, इससे आपके रिलीजियस हार्मोनी की बजाय कम्युनल डिविजन्स थोड़े थोड़े बढ़ने लग गए थे। एंड इन्होंने फिर गीता रहस्य लिखी थी और बोला था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, डायरेक्टली ये भी सवाल पूछा जाता है। उसके बाद अपना आता है लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय थे वो आर्य समाजी थे। नेशनल स्कूल एट लाहौर इन्होंने बनाया था। AITUC, All India Trade Union Congress 1920, very very important, ये भी ईयर याद रखना है, इनमें प्रिजाइड किया था। Then Simon commission में तो लाठी चार्ज हुआ था और लाला लाजपत राय जी की डेथ हुई थी। एक पैम्पलेट था the lost leader, वो लाला लाजपत राय के कंटेक्स्ट में लिखा गया था, the lost leader, कि भाई ये थोड़े से कम्युनल एंगल इनके अंदर आ गया था। तो किसने लिखा था, एक ये आपके लिए सवाल है, who was the writer of pamphlet the lost leader? Yes Mamta, good morning. League got disappointed, yes ठीक है। सुमन वेरी गुड। अब अपना तो ये आ ही गया। अब यहाँ पे देखो बिपिन चंद्र पाल, लाल बाल और पाल, इन्होंने वंदे मातरम मैगजीन थी और न्यू इंडिया, ठीक है। न्यू इंडिया बाद में न्यू इंडिया एक से और आती है, न्यू इंडिया में एक और आता है New India and the Commonweal. New India and Commonweal किससे रिलेटेड है, किसकी थी ये? कॉमनवील, WHEEL, ठीक है। New India and Commonweal, writing बहुत ही अच्छी है, अप्रिशिएट that, ठीक है। तो ये हो गया इनका आया। तो एक तो लाल बाल पाल, पाल का याद रखना, वंदे मातरम एंड न्यू इंडिया दोनों के दोनों, ठीक है, काम वही कर रहे हैं सब। फिर हमारा आ रहा है यहाँ पे अदर, चलो ठीक है, हाँ सर अरविंदो घोष, ये चौथे लीडर थे, इन्होंने आईसीएस का एग्जाम क्लियर किया था, ग्रीक और लैटिन में बहुत हाई स्कोर किया था। भगत सिंह ठीक जवाब है। Gulshan and Suman very good. यहाँ पे इन्होंने लिखनी शुरू करी थी जुगांतर, और जो आपकी ये अभी आ रही थी कौन सी, वंदे मातरम, ठीक है, वंदे मातरम में भी ये लिखते थे। सिडिशियस आर्टिकल्स इन वंदे मातरम, ये दोनों के दोनों सर अरविंदो घोष लिखते थे। बाद में पौंडीचेरी में अरविंदो आश्रम भी है, योगा वहां पे करने लग गए थे, ठीक है। इनके जो मेथड्स थे, पैसिव रेजिस्टेंस, जैसे सिविल डिसोबीडियंस, बात नहीं मानेंगे, नॉन कोऑपरेशन, काम नहीं करेंगे, तो ये सब, और स्वदेशी बॉयकॉट, ये सब, स्वदेशी नेशनल एजुकेशन को प्रमोट करना, ये इनके डिमांड्स रहते थे, चार मेजर डिमांड्स, ठीक है। Sarthi Yadav, yes. Bhumika, Annie Besant, Annie Besant is right answer, बिल्कुल सही। New Wheel and Commonweal and New India, New India Commonweal, ठीक है, ये हो गया। अब बंगाल का पार्टीशन हुआ, आपका पार्टीशन जो है वो announce came into effect on 16 October 1905, royal proclamation हो गया। मेन ऑब्जेक्टिव जो था डिवाइड एंड रूल, कि भाई हिंदू और मुस्लिम्स को अलग कर दिया जाए, ईस्ट में मुस्लिम मेजोरिटी और जो पीछे वाला है वेस्ट में हिंदू मेजोरिटी, तो दूसरी वाली कम्युनिटी अपने आप ही माइनॉरिटी में आ जाएगी, इन दोनों का आपस में भिड़ा देंगे और लड़वा देंगे। तो 1905 में क्या हुआ, गोपाल कृष्ण गोखले जी, ठीक है, ये आए और इन्होंने प्रिजाइड किया आईएनसी को, और यहाँ पे लाल बाल पाल थे, ये भी चाह रहे थे, और अरविंद घोष मिलके कि भाई इसको एक्सटेंड किया जाए बंगाल से बाहर भी, और full fledged political mass struggle. Moderates जो थे वो उतना एक्सट्रीम नहीं चाहते थे, ये लोग बहुत ज्यादा एक्सट्रीम चाहते थे। तो यहाँ पे इन्होंने रेजोल्यूशन, चार रेजोल्यूशन पास किए थे, बॉयकॉट, नेशनल एजुकेशन, स्वदेशी और स्वराज।
ठीक है, इस टाइप की ये बातें करते थे। फिर आग लगा दी गई फॉरेन गुड्स में और इन सब में, तो ये सारा का सारा हुआ था। अब आपका जैसे कौन कौन से एरिया में कौन कौन से लीडर्स हैं वो आपको ध्यान रखने हैं। जैसे यहाँ पे अजीत सिंह, भगत सिंह के चाचा थे अजीत सिंह और लाला लाजपत राय, ये आपके पंजाब में है, ठीक है। सर सैयद एज राजा, ये है आपके दिल्ली में। चिदम्बरम पिल्लई मद्रास, नाम ही वहीं का है तो मद्रास, ठीक है। तो ये आपका है। और यहाँ पे भी Bipin Chandra Pal extensive lecture tours भी कर रहे हैं। तो ये तो चलेगा, ये तीनों के तीनों याद रखें, पंजाब में कौन कौन थे, दिल्ली में कौन कौन थे एंड चिदम्बरम पिल्लई, ठीक है। ये पूछा गया था, ये सवाल पूछा गया था। उसके बाद हम आते हैं तो then Muslim league कब बनी थी? 1906, very very important. All India Muslim League बनाई किसने थी? नवाब सलीमुल्लाह ऑफ ढाका। और इन्होंने तो ओपोजिट 1905 में पार्टीशन हुआ तो बोला कि ठीक है बंगाल का पार्टीशन करो, ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट करो, गलत है, तो उसका अपोज कर रहे हैं कम्युनल डिफरेंसेस। बट 1916 में 10 साल बाद जब आपका लखनऊ पैक्ट होगा तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग साथ में भी आएंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं 1906 और 1907 का सेशन। तो एक ये चीज इंपॉर्टेंट है कि किस किसने प्रेजाइड किया। 1906 दादा भाई नेरोजी, और 1907 का कौन था? 1907 के सेशन में कौन थे प्रेसिडेंट, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। 1907, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने स्वराज फर्स्ट टाइम, पहली चीज तो ये आएगी कि स्वराज फर्स्ट टाइम जो गोल है वो अडॉप्ट किया गया था कब? 1906 में। सूरत स्प्लिट, यहाँ पे इनमें गड़बड़ हो गई थी 1905 1906 में। क्या है कि वो लोग मॉडरेट्स जो हैं वही अपना अपना चला रहे थे, तो एक्सट्रीमिस्ट नाराज हो गए थे, बोले कि हम भी करेंगे हम भी करेंगे, तो इनमें स्प्लिट हो गए, ठीक है। जूता चप्पल चल गए थे। तो रास बिहारी गो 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 गो, मैंने याद किया था गो गो घोष, ठीक है, गो गो घोष। तो साथ में जब चिल्ला रहे थे कि गो गो घोष, रिवर तापी, उसकी उस पर याद रखना है। और ये तीनों ही थे। अब क्या हुआ, सडननेस ऑफ this, तो ब्रिटिशर्स तो हो गए खुश सूरत स्प्लिट से एकदम से, मतलब उन्हें तो अच्छा लगा। इन्होंने करना क्या शुरू किया, कैरेट एंड स्टिक, जो भी एक्सट्रीमिस्ट थे उनको पकड़ पकड़ के जेल में डाल दिया गया, ठीक है। तिलक को भेज दिया गया मेंडले 6 साल के लिए। अरविंदो घोष ने पॉलिटिक्स छोड़ दी, पौंडीचेरी चला गया, ठीक है। बिपिन चंद्र पाल ने भी पॉलिटिक्स टेम्परेरीली छोड़ दी। लाला लाजपत राय ब्रिटेन चले गए थे केस के सिलसिले में, ठीक है, जो भी हुआ था। फिर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आए आपके 1909। मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स की ट्रिक है एस। यहाँ पे तो सिर्फ ये दे रखा है कि भाई सेपरेट इलेक्टोरेट्स, कि भाई मुस्लिम मुस्लिम को वोट करेगा, हिंदू हिंदू को वोट करेगा, उस हिसाब से यहाँ पे मुद्दा चल रहा है, ठीक है। बट आपको ध्यान क्या रखना है, और जितने भी रिफॉर्म्स हैं या फिर और जितनी भी चीजें हुई आपके 1909 के एस के थे, तो जिस चीज को याद है एस में क्या क्या था सारे के सारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। स्पेशली क्लासरूम में मैंने आपको सबको कराया हुआ है, उसके हिसाब से बताओ, ठीक है। एस में क्या क्या थे सारे के सारे जो भी 4-5 है बताओ, नहीं पता है तो पॉलिटी की बुक देखनी है, उसको उठाना है और उसमें जो जो टर्म एस से आ रही है 1909 में उनको एक जगह नोट डाउन कर लेना है।
फिर आपका गांधी जी आए थे, गांधी जी उस टाइम पे बस एक ये होम रूल लीग अपन ध्यान रख लेते हैं। देखो पहले जो है वो बनाई तिलक ने 28 अप्रैल 1916, फिर आपकी सितंबर में बनी है एनी बेसेंट। तिलक की थी 6 जगह थी और एनी बेसेंट की थी ऑल ओवर इंडिया थी। Size Satyendra Nath, supplementary question, very good. और सेपरेट इलेक्टोरेट तो आपका आ ही गया है, ठीक है, वेरी गुड सुमन। अब ये तो दोनों दोनों याद रखोगे क्रोनोलॉजिकली, पहले तिलक की आई, तिलक की कम जगह थी, ज्यादा इफेक्टिव रही, ये ऑल ओवर इंडिया चली गई, लेस इफेक्टिव। 1920 में इन्हीं का नाम चेंज करके स्वराज्य सभा, एक ये भी चीज याद रखेंगे, इंडियन होम रूल लीग को चेंज कर दिया गया स्वराज्य सभा में। 1916 में मैंने बताया था पैक्ट हुआ हिंदू मुस्लिम यूनिटी, हुआ क्या, कांग्रेस ने एक्सेप्ट कर लिया सेपरेट इलेक्टोरेट, और इन्होंने जो ज्वाइंटली इन्होंने डिमांड करना शुरू किया डोमिनियन स्टेटस की। डोमिनियन क्या होता है, थोड़ा सा इंडिपेंडेंटली गवर्न्ड एक यूनिट हो गई कॉलोनी से ऊपर, ठीक है। हाँ, तिलक महाराष्ट्र, कर्नाटका, बेरार, बॉम्बे, एक्सेप्ट बॉम्बे, महाराष्ट्र तो चलेगा ही, यूनाइटेड प्रोविंस, ठीक है, ये तिलक के थे। मोंटेगू डिक्लेरेशन, तो ये आपका 1917 में होता है, Montagu Chelmsford reforms, Montagu declaration, August declaration भी बोलते हैं इसको ऑफ 1917, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। हिंदू मुस्लिम यूनिटी यहाँ पे 1917 के बाद तो चल ही रही है, 16 के बाद, ठीक है। इंडियन रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस अपने को देखनी है, तो रिवोल्यूशनरी फेज आपका दो फेजेस में चलता है, भगत सिंह वाला और एक उससे पहले वाला। तो यहाँ पे देखो मित्र मेला, मित्रों का मेला भरा था, तो दो मित्र थे सावरकर ब्रदर्स, तो ये नासिक में बना था 1901, 1900 शुरू होते ही, ठीक है। पुणे में तो चापेकर ब्रदर्स से ही इन्होंने व्यायाम मंडल, ठीक है, व्यापम स्कैम हुआ था, तो व्यायाम मंडल चापेकर ब्रदर्स, मित्र मेला, दो मित्र कौन थे, सावरकर ब्रदर्स। अनु, ठीक है, तो ये मैंने उसमें भी ट्रिक बना रखी है कि अनु का प्रमोद, अनु और प्रमोद का चक्कर चल रहा है, तो अनु प्रमोद के साथ भागी थी, प्रमोद मेरा एक दोस्त है, उसके नाम पे मैंने ध्यान रखा था, तो प्रमथ है, ये प्रमथ है, प्रमोद मित्रा, मैं याद रखता हूँ इसको, अनु प्रमोद मित्रा, ठीक है, मिदनापुर अनु प्रमोद, अनु अनुशीलन समिति किसकी है, प्रमोद मित्रा। अभिनव, अभिनव जो है वो वीडी सावरकर है, ठीक है। अभिनव भारत, अभिनव भारत बनाना था, तो अभिनव भारत बनाने का वीडी सावरकर, जो आज के बाद भी, आज के टाइम भी अभिनव भारत, अखंड भारत, इन सब की बातें चलती रहती हैं, तो वीडी सावरकर जी जो है वो अभिनव भारत इन्होंने बनाया था, ठीक है। तो ये अभिनव भारत, अनु, अनु का चक्कर प्रमोद के साथ, ये दोनों हो गए। शाबाश, अश्वनी है हमारी क्लास में भी है और आपका भी कोई ना कोई दोस्त मिलेगा, मेरा एक दोस्त भी है। तो शाबाश अश्विनी, ठीक है। शाबाश क्या है? सा स्वदेश, बा बंधव समिति, समिति, शाबाश अश्विनी कुमार दत्त, ठीक है। शाबाश अश्विनी, ऐसे याद रखेंगे, अश्विनी कुमार दत्त। फिर दोबारा से अनुशीलन समिति आ रही है, अनुशीलन ये मिदनापुर की है, पंजाब ढाका की अलग है, ध्यान रख लेना। भारत माता की जय, ठीक है। भारत माता की जय किसने बोली? भारत माता की जय बोली अजीत सिंह, जो कि चाचा जी थे आपके भगत सिंह के। फिर HRA and HSRA, Hindustan Republic Association and Hindustan Socialist Republic Association, Sachindra Nath Sanyal, Sachin की थी पहली और बाद में आजाद की, बीच में भारत नौजवान सभा भगत सिंह की, ठीक है। ये तो सबको पता है, ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है। पहले सचिंद्र नाथ सान्याल एंड then आपकी चंद्रशेखर आजाद, ठीक है। ट्रिक्स हैं, आप नोट डाउन कर सकते हो। अब देखो बाहर कौन कौन सी बनी, तो एक ही हाउस है, हाउस में बैठे हुए हैं श्यामजी कृष्ण वर्मन और लिख रहे हैं the sociologist. तो Indian Home Rule Society London में एक घर है, वहां पे सोशियोलॉजिस्ट श्यामजी कृष्ण वर्मन, ये एक दिमाग में ध्यान रखेंगे, Indian Home Rule, Home Rule, Home, ठीक है, ये हो गया। अगेन अभिनव भारत वीडी सावरकर अपना हो गया। IPL IIL Indian Independence League Taraknath, ठीक है, तारकनाथ का उल्टा चश्मा वो खेलते ही रहते हैं, तो IIL वो इंडियन इंडिपेंडेंस लीग खेलते हैं कैलिफोर्निया में। बर्लिन में भी ये थी, बर्लिन में कौन थे? वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय एंड लाला हरदयाल, और गदर पार्टी लाला हरदयाल की ही है। तारकनाथ का उल्टा चश्मा, ठीक है, चश्मे पे लिखा हुआ है फ्री हिंदुस्तान, फ्री हिंदुस्तान। तो तारकनाथ की एक जो जर्नल बोल सकते हैं वो आती थी फ्री हिंदुस्तान। तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा, तारकनाथ का उल्टा चश्मा, चश्मे पे लिखा हुआ है फ्री हिंदुस्तान। जैसे स्वच्छ भारत मिशन वाला चश्मा है, स्वच्छ भारत लिखा हुआ है उस पर, ऐसे ही हम ध्यान रखेंगे फ्री हिंदुस्तान। तो फ्री हिंदुस्तान किसके चश्मे पे लिखा हुआ है? तारकनाथ के। इन्हीं की ये मैगजीन है, तो इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ये अपनी होगी, ठीक है। गदर पार्टी में पता चल गया, ये भी पता चल गया, ठीक है। अब रिवोल्यूशनरी इवेंट्स जो जो इंपॉर्टेंट है, चापेकर ब्रदर्स ने 3 साल पहले, 1900 से 3 साल पहले murder of Rand and Amherst Poona में इनको मार दिया गया था, प्लेग कमिश्नर्स थे, ये हो गया, चलो कोई नहीं, मार दिया। उसके बाद क्या हुआ, किंग्सफोर्ड, देखो मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड को मारा गया था किसने? Khudiram Bose and Prafulla Chakri, very very important, ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। Then Aurobindo Ghosh, यहाँ Alipore conspiracy, Alipore bomb conspiracy case, Calcutta Ghosh, ये याद रखोगे, अलीपुर वाला घोष, ठीक है। फिर कर्जन विल्ली को लंदन में जाके मार के आए थे, कौन? मदनलाल ढींगरा। मदनलाल ढींगरा कर्जन विली को मार के आए थे लंदन में जाके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता ही है। दो आपकी रेड हुई थी, काकोरी और यहाँ पे चितगोंग। तो काकोरी 1925 में हुई, उसके 5 साल बाद हुई चितगोंग 1930। ये किसने कराया? रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्लाह खान, रंग दे बसंती मूवी में सबने देखा है। चितगोंग सूर्य सेन, अभिषेक बच्चन की मूवी। तो दो मूवी से याद रखेंगे, 1925, 1930, काकोरी, चितगोंग, चितगोंग आर्मरी हो गया। सॉन्डर्स को किसने मारा था? लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस 1928, भगत सिंह, ठीक है। तो डायर को किसने मारा था? डायर चला गया था, डायर को लंदन में मारा था उधम सिंह ने 1940, ठीक है। Michael O'Dwyer murder Udham Singh, ये ध्यान रखना है। और असेंबली में बम किसने गिराया था? भगत सिंह एंड आपका बटुकेश्वर दत्त, इन दोनों ने दिया था, ठीक है। तो ये अपना हो गया। तो गांधी जी सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा सवाल आएंगे इसी फेज से, 1917 से लेके 1947। देखो गांधी जी जब आए थे तो सबसे पहले तो ये गए थे साउथ अफ्रीका, 6 महीने के लिए, सॉरी 2 महीने के लिए गए थे, 20 साल रुक के आए थे। वो कैसे एक्सटेंड हुआ, इनको बुलाया गया था किसी कंसल्टेशन और इन सब के लिए नहीं, तो ये सारे के सारे ईयर्स जो जो इंपॉर्टेंट रहेंगे वो अपने को देखने हैं। गांधी जी से लेके कैसे 1947 इंडिपेंडेंस तक आज अपन इसको कवर अप करेंगे, जो जो इंपॉर्टेंट है। Good morning Sharmila. देखो सबसे पहले अब गांधी जी आए, डिपार्चर, ठीक है, साउथ अफ्रीका गए थे अपने अलग अलग जेल, सॉरी जेल बोल रहा हूँ, इनको ट्रेन से बाहर फेंक दिया गया था, जो भी है पिटमर्टीबर्ग स्टेशन, ठीक है, यहाँ पे थ्रोन आउट, ये ध्यान रखना है 7 एंड जून, ठीक है। वहां पे उन्होंने नेटल इंडियन कांग्रेस बनाई थी, जो बेसिकली वहां पे जो इंडियंस रह रहे थे उनके राइट्स के लिए फाइट करती थी, ठीक है। और फिर बोयर वॉर्स हुई थी आपकी 1899 में, इन्होंने फिर इंडियन एम्बुलेंस कोर, ये उनको हेल्प करने के लिए। नेटल कांग्रेस ध्यान रखना है, यहाँ से सवाल आ सकता है। Indian ambulance not so important, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। Indian Opinion Phoenix Farm at the Phoenix near Durban, और ये एक मैगजीन थी इंडियन ओपिनियन, ये इन्होंने बनाया था, ठीक है। तो ये हो गया। अब सिविल डिसोबीडियंस वैसे तो इंडिया में इन्होंने 1920s में शुरू किया था, बट फर्स्ट जो ट्रांसएवल मार्च था, एक से लेके दूसरे डिस्ट्रिक्ट में इन्होंने क्रॉस किया था, तो वहां पे फर्स्ट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अगर बोला जाए गांधी जी का सत्याग्रह, तो उसका आंसर जाएगा अफ्रीका 1906। 1906 <clears throat> में आपका स्वराज की पहली बार डिमांड हुई है। 1906 में गांधी जी का फर्स्ट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ठीक है। फिर वहां पे ये लोग एक एक्ट लेके आए थे, रजिस्ट्रेशन कंपलसरी कर दिया था और पासेस इंपॉर्टेंट हो गए थे। ब्लैक एक्ट इनको बोला था, मतलब अगर मूव कर रहे थे तो ये बोलते थे कि आप रजिस्ट्रेशन लेके चले, ठीक है। तो इसके अगेंस्ट भी इन्होंने सत्याग्रह किया था 1907 में, ठीक है।
फिर पकड़ के डाले गए थे जोन्सबर्ग जेल। इस जेल का नाम क्या था, what is the name of this jail, ये भी सवाल आ सकता है, बिपिन चंद्रा में दिया हुआ है, यहाँ पे नहीं दिया हुआ। पहली बार जेल टर्म गए थे। इस जेल को फिर होटल बोला जाने लगा। होटल क्यों? क्योंकि जो लीडर है वो जब जेल में जाने लग जाता है तो उसके बाद फिर आपके जो साथ वाले हैं जो रहते हैं, आपको फॉलो करते हैं, लीडर के फॉलोअर्स, वो भी पहले डरते थे जेल में जाने से, बट बाद में उन्हें लगा कि मतलब it is common and used to, ठीक है। Alok and Deepika good morning. तो इसलिए इसको होटल बोला जाने लगा और सब लोग वो हो गए। फिर बाद में उन्होंने 1910, ठीक है, 1909 में अपने रिफॉर्म्स आए हैं। 1910 में इन्होंने टॉलस्टॉय फॉर्म बनाया है जिसको गांधी आश्रम बोला गया जोहान्सबर्ग में, ठीक है। फिर ये यहाँ पे नॉन क्रिश्चियन मैरिजेस, ये इंपॉर्टेंट था, 1913 में डे रिकॉग्नाइज करी गई और उसी कंटेक्स्ट में वुमन का पार्टिसिपेशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ गया था गांधी जी के प्रोटेस्ट में, ठीक है। फिर 1914 में ये छोड़ के बाहर मतलब वापस आ रहे थे, इनको टाइटल दिया गया Kesari Hind. Indian ambulance corps जो इन्होंने बोयर वार के दौरान बनाई थी 1899 में, ठीक है। इसका जवाब किसी ने भी नहीं दिया। What was the name of that jail? सारे सो गए क्या चला के? कोई ये भी नहीं बोल रहा कि नहीं पता, ठीक है। इंडिया में आए, इंडिया की डेट याद रखनी है, Disha, don't know, Diksha sorry. देखो इनको बोलते थे किंग एडवर्ड जेल, ये नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लो, ठीक है। ठीक है, तो कम से कम बोल तो दिया करो, नहीं पता कब बता तो दे, सारे चुपचाप ऐसे बैठ के सुबह सुबह, ठीक है। 1915, तो 9 जनवरी 1915 को ये आए थे। इसी पे ही अपना प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। Foundation of Satyagraha Ashram at ये कोचर नियर अहमदाबाद इन्होंने फाउंडेशन रखी थी सत्याग्रह आश्रम की। फिर आश्रम को बाद में शिफ्ट किया गया था साबरमती पे, ठीक है। तो गांधी जी आए, बोले कि भाई मैं इमीडिएटली कुछ नहीं करूंगा, ऑल इंडिया टूर पे गए। फिर इन्होंने बहुत सारे भाषण वाषण देने शुरू किए, बीएचयू में भाषण दिया, लखनऊ सेशन इन्होंने अटेंड किया आईएनसी का जो 1916 में हुआ था। यहाँ पे फिर चंपारण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कौन थे जो इनको लेके गए थे? राजकुमार शुक्ला। इन्होंने रिक्वेस्ट किया कि जो यहाँ पे तीन कथिया सिस्टम है, ठीक है, इसमें ले लेते हैं, <laughs> चाय की तलाश में है सब। टी, बिना टी के कुछ नहीं। मैं भी उठते ही लैपटॉप पे बैठ गया था, मम्मी अभी लेके ही आई है। कोई नहीं, तलाश करो, ठीक है। फिर यहाँ से ये बोल सकते हैं कि 1960 में जब वो चंपारण गए थे तो ये first entry into the politics of Gandhi ji. ये यहाँ पे जो इनके डीसी होते थे वो बोले थे कि ये आप मत आओ, बट इन्होंने मना करा और वो घुस गए। तो सिविल डिसोबीडियंस का पहला जो देखने में आता है गांधी जी का वो यही माना जाता है, ठीक है। एक्टिव पॉलिटिक्स चंपारण, इनकी समस्या को सुलझाया, तो ये इंडिगो फार्मर्स जो थे उनके भले के लिए काम किया कि भाई ये जो सिस्टम आपका चल रहा है एडवांस रेंटिंग और ये सब वो सब बंद करो। तो फर्स्ट सिविल डिसोबीडियंस अगर पूछा जाए तो चंपारण। तो गांधी जी आए, इसकी ट्रिक क्या है, गांधी जी ने केक खाया, केक is CAKE, ठीक है। तो cake Champaran, Ahmedabad, Kheda. <laughs> Meenakshi, we do not have mummy here. कोई नहीं, आप खुद बना लीजिए या फिर कर लो तैयार, क्या हो गया। मैं भी जब प्रिपरेशन करता था I did not have my mummy there. First in India, yes Suman, first in India civil disobedience बोला जाएगा। फर्स्ट ओवरऑल पूछा जाए और वहां पे ऑप्शन में अफ्रीका वाला हो, ट्रांसवाल मार्च हो, तो उसको लेना है, ठीक है। फर्स्ट इन इंडिया आपने यही चलेगा। 19, 16, 17 और फिर 18 में दो आपके इनके मेनली रहे थे, अहमदाबाद और खेड़ा। पहला अहमदाबाद था, इंडस्ट्रियल वर्कर्स ये चले गए थे, इनको 35% के आसपास इन्होंने पे राइज करवाई थी और वो बढ़वाया था, ठीक है। उसके बाद खेड़ा, खेड़ा में भी फेलियर्स ऑफ क्रॉप हो गया था, तो इन्होंने मना कर दिया था कि भाई रेंट मत दो जिन, तो यहाँ पे भी सक्सेसफुल मिली। तीनों सक्सेस रही back to back Gandhi ji की। उसके बाद फिर ये ऑल इंडिया लेवल पे गए, तो यहाँ पे ऑल इंडिया लेवल पे 1990 इन्होंने पहली बार रोवल्ट एक्ट, यह क्या आया था, रोवल्ट एक्ट में बोला था कि भाई जेल में डाल दिया जाएगा, सिविल लिबर्टीज कर्ब होगी विदाउट एनी जो भी सुनवाई के, आपको सीधा जेल में डाल दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका विरोध करने के लिए first all India political movement जो गांधी जी का है वो ये है। इन्होंने यहीं पे जो केसरी हिंद टाइटल इनको मिला था अफ्रीका में, उसको रिटर्न किया। जलियांवाला बाग मैसेकर अप्रैल 13, 1999 इसके खिलाफ, ठीक है। And the all India Khilafat conference, थोड़ा सा डिटेल में आगे आएगा, अभी के लिए सिर्फ डेट्स याद रखनी है, इंपॉर्टेंट डेट्स पहले आ रही है बस। तो ये हो गया। तो यहाँ पे गांधी जी को मुस्लिम्स की तरफ से भी और हिंदूज की तरफ से भी जो भी खिलाफत मूवमेंट के लिए कर रहे थे मुस्लिम्स, और इन्होंने कंबाइंड अपना लीडर बनाया था प्रेसिडेंट इसका, ऑल इंडिया खिलाफत कॉन्फ्रेंस का, ठीक है। गांधी जी प्रेसिडेंट बाद में बने थे 1924 में। फिर 1920 और 22 यहाँ पे आपका non cooperation movement and Khilafat दोनों को चलाया। 1 अगस्त 1920 से ये शुरू हुआ, फरवरी 1922। 1922 में क्यों इन्होंने हटाया? चोरा चोरी की घटना हुई, कुछ पुलिस वाले मारे गए, कितने मारे गए थे वो भी एक सवाल पूछा जा सकता है, आगे आएगा। अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में अभी बता सकते हैं कि how many police people या फिर जो भी लोग मारे गए थे चोरा चोरी में, how many, ठीक है। फिर उसके बाद 1924 में इन्होंने बेलगांव सेशन में फर्स्ट टाइम प्रेसिडेंट रहे कांग्रेस के, 1925 से लेकर 1927। तो ये गांधी जी को ये चलता रहता था कि बीच में पॉलिटिक्स से आए गए आए गए, कंस्ट्रक्टिव वर्क, बीच बीच में कंस्ट्रक्टिव वर्क पे फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। Parul 22, very good, Mamta nice, ठीक है। तो ये आपका हुआ। तो ये बीच बीच में कंस्ट्रक्टिव वर्क क्या होता है कि लोगों में आपका एक ट्रस्ट बिल्डअप करता है कि yes our leader is with us, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ प्रोटेस्ट से काम नहीं चलेगा, और उससे फिर क्या है कि जो लाइवलीहुड अटैच होते हैं कॉमन डे टू डे आपके लाइफ में जो चीजें काम आती हैं तो वो चीजें जरूरी होती हैं, तो उसके बिना आदमी कैसे करेगा, मतलब भूखे पेट लड़ाई नहीं हो सकती, ठीक है। और वैसे वैसे मतलब एक लीडर ने कहा है कि हंग्री स्टमक या empty stomach, empty hungry empty stomach जो है is the origin ground of revolution. किसी को पता है तो बता सकते हैं कि किन्होंने कहा है, मुझे जो याद आ रहा है वो मैं बता दूंगा, ठीक है। स्टमक रिवोल्यूशन, कोई नहीं, वो छोटे छोटे हिंट्स बीच में आते रहते हैं, लिख दिया होगा, चलते चलते लिखा जाता है, ठीक है। तो अब फिर बाद में कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम 1930-34 सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आपका यहाँ पे दांडी मार्च इन्होंने किया, फर्स्ट फेज 12 मार्च 1930 याद रखना है, ठीक है। और फिर 5 मार्च 1931 तक गांधी इरविन पैक्ट हुआ 1931, और सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें Gandhi ji was the sole representative. ये पूछा जाता है who was the sole representative, तो सेकंड राउंड टेबल में ये। उसके बाद सेकंड फेज इसका हुआ था 32 से लेकर 34 तक, फिर से इसको कॉल ऑफ कर लिया गया था, बीच में सारे के सारे लीडर्स पकड़ लिए थे। 34 से 39 ये फिर से रिटायर हो गए एक्टिव पॉलिटिक्स से। यहाँ पे सेवाग्राम में वर्धा आश्रम बनाया, ये एक सवाल पूछा जाता है, वर्धा आश्रम, गांधीयन आश्रम, सेवाग्राम, ठीक है, ओके। तो अब इसमें फिर 1939 अगेन दोबारा से पॉलिटिक्स में आए। 1940-41 आपका इंडिविजुअल सत्याग्रह, उसके बाद quit India movement, do or die इन्होंने बोला, और यहाँ पे सारे के सारे लीडर्स अरेस्टेड है। फर्स्ट टाइम इन्होंने वायलेंस को कंडेम नहीं किया, बट ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है उसको रेस्पॉन्सिबल ठहराया कि भाई जो वायलेंस है वो आपकी वजह से हो रहा है, अगर आप ढंग से काम करेंगे और अपना मतलब इंडिपेंडेंस दे देंगे तो ऐसा होगा ही नहीं।
फिर इनको डिटेंशन में रखा गया आगा खां पैलेस में, गांधी नेशनल मेमोरियल जो पुणे के पास है। इनकी वाइफ की डेथ हो गई, माधव देसाई, प्राइवेट सेक्रेटरी, ये सवाल पूछा जा सकता है, वाइफ का भी पूछा जा सकता है, प्राइवेट सेक्रेटरी का भी पूछा जा सकता है। और ये इनकी लास्ट प्रिजन टर्म थी 1942 अगस्त से लेके 1944 मई तक। Then 1945 Gandhi's influence on the Congress wanes perspective after 1945। ठीक है, क्यों? जैसे जैसे आप जो एक लीडर होते हैं, करिज्मेटिक लीडर्स जिनको बोलते हैं, तो अब गांधी जी करिज्मेटिक लीडर थे, सब लोग इनके करिश्मा मतलब उनको फॉलो बहुत करते थे, उनको डायरेक्टली मानते थे, बट वो एक क्राइसिस में आते हैं। आपका क्राइसिस चल रहा था कॉलोनियल टाइम पीरियड, बट जैसे ही वो क्राइसिस सॉल्व होता है तो उस टाइम पे क्या होता है कि आपको उस करिज्मेटिक लीडर की जरूरत नहीं होती, but you need a leader who can manage day to day function. तो इसीलिए फिर बाद में नेहरू जी बहुत पॉपुलर हुए रेदर देन गांधी जी। तो गांधी जी वो काम नहीं कर सकते थे, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या है, एक ऐसा ही एग्जाम्पल आता है विंस्टन चर्चिल, इंग्लैंड का। तो उन्होंने वर्ल्ड वॉर 2 में ब्रिटेन को इंडिपेंडेंस दिलाई, बट फिर लेबर पार्टी जीत गई थी, ठीक है, तो वो भी हार गए थे इतना सब कुछ करने के बाद भी। तो अब ये ठीक है। 1946 जब आपका ये कम्युनल वायलेंस और ये सब चल रहा था, तो गांधी जी बंगाल में भी गए थे, नौखाली गए थे, कलकत्ता रहे थे। ये दोनों प्लेसेस इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखेंगे। एंड then 1947 जब माउंटबेटन प्लान, जिसको जून 3 प्लान भी बोलते हैं, जो पार्टीशन के लिए लाया गया था, उसके अगेंस्ट भी गांधी जी ने आपका मतलब कहा था कि भाई ये ठीक नहीं है, but still nothing can be done, ठीक है। और ये कलकत्ता में जब सारा देश आज़ादी मना रहा था, गांधी जी कलकत्ता में बैठे थे, ठीक है। एक सवाल UPSC में आया था कि who is your favourite leader, ठीक है, एंड why. तो ये सवाल आपका मतलब as an individual, living individual आपका तैयार होना चाहिए कि who inspires you. कोई भी हो सकता है, but the reason should be behind it. Leader जरूरी नहीं है कि जो पॉपुलर लीडर्स हों वही हों, ठीक है। आप इंडिविजुअल पर्सन को भी एज ए लीडर मानते हुए आंसर कर सकते हैं। फिर 1948 30 जनवरी, जो कि अपना शहीदी दिवस मनाया जाता है, बहुत सारे शहीदी दिवस मनाए जाते हैं, 30 जनवरी, 23 मार्च, और एक और है जो हरियाणा के कंटेक्स्ट में मनाया जाता है, राव तुलाराम की जो डेथ एनिवर्सरी है, I think death पे ही है या बर्थ पे है, तो उसको भी शहीदी दिवस मनाया जाता है। वो डेट क्या है, ये आप लोगों के लिए सवाल, what is that date जो हरियाणा में शहीदी दिवस उस दिन मनाया जाता है। तो गांधी जी ने सजेस्ट किया, मतलब इसमें नाथूराम गोडसे बिरला हाउस में विजिट किया था मैंने, तो हे राम इनके लास्ट वर्ड थे। एंड इन्होंने चाहा था कि इंडिपेंडेंस के बाद 1947 के बाद कांग्रेस लोक सेवक समाज, सुमन 23 सितंबर, ठीक है। प्रियंका 23 मार्च नहीं है, 23 सितंबर है। राव तुलाराम 23 सितंबर, ठीक है। तो <laughs> शशि कह रहे गांधी जी तो कभी नहीं। And fun fact, my favourite leader is Gandhi. Facts about Gandhi, अब ये अपने को पता होना चाहिए कि date and place of birth October 2 1869, 69 1889, 20 साल बाद आपके नेहरू जी जन्म हुए थे। नेहरू जी का जन्म हुआ था 14 नवंबर, ठीक है। आलोक, ये राव तुलाराम जी जो हैं उनकी death anniversary, I think death ही है, डेथ एनिवर्सरी या बर्थ एनिवर्सरी, वो मेरे को कंफ्यूजन है। 23 सितंबर है उसके हिसाब से। तो 2 जनवरी आपकी गांधी जयंती मनाई जाती है। एंड ड्राई डे, ये याद होगा सबको, जो मुन्ना भाई MBBS में है वो कहता है कि बापू <laughs> तो बापू के उस पर ड्राई डे मनाया जाता है, नेशनल हॉलीडे रखा जाता है। International day of non violence, मतलब a person, a leader who inspired all the leaders throughout the world, कि भाई मतलब नॉन वायलेंस, कुछ हो जाओ वायलेंस नहीं करना, मतलब इतना अच्छे तरीके से जो बोल दे या वो कर दे, ठीक है। Okay, thank you Suman, death anniversary, okay ठीक है। उसके बाद अब आपको पता होना चाहिए कि ये यूएनओ बनाता है। फादर करमचंद गांधी, माता जी पुतलीबाई थी। पॉलिटिकल गुरु, ये सवाल आता है, गोपाल कृष्ण गोखले। प्राइवेट सेक्रेटरी माधव देसाई, ये अपना हो गया है, या फिर प्यारेलाल नैयर, ये दोनों हो गए। लिटरेरी इन्फ्लुएंसेस, ये दोनों ध्यान रखने हैं। अनटू this last, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको इन्होंने बाद में सर्वोदय ट्रांसलेट किया था इनटू गुजराती में, ट्रांसलेट किया था unto this last. Thoreau, Leo Tolstoy ये लिखते थे, उनकी राइटिंग से काफी इन्फ्लुएंस हुए थे ये। बाइबल, गीता, इनसे भी काफी इन्फ्लुएंस थे, ठीक है। और इनके खुद के जो वर्क थे उसमें है सर्वोदय, जो हमने अभी देखा कि unto this last, and Hind Swaraj पूछा जाता है 1909, and then my experiment with truth autobiography है 1927। इसमें सारे के सारे इवेंट्स लिखे गए हैं। एज एन एडिटर ये आपको ध्यान रखना है, Indian Opinion, Harijan, Young India and Navjivan, ये सारे के सारे याद रखने हैं। हरिजन गुजराती एंड हिंदी में था, और ठीक है, यंग इंडिया को ही नवजीवन बनाया गया था इन गुजराती। तो यंग इंडिया एंड नवजीवन, नवजीवन पूछा जा सकता है, बार बार सब कुछ पूछे ही हैं। गांधी जी रेवाड़ी से, यस, ठीक है। अदर नेम्स, इनको अलग अलग नामों से, महात्मा, हाई सोल्ड सेंट, रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था महात्मा, ये ध्यान रखना है। बापू दिया था राष्ट्रपिता या बापू, ठीक है, ये आप बोलेंगे तो सुभाष चंद्र बोस, इतना प्यार करते थे वो। मलंग बाबा, नंगा फकीर, क्योंकि एक बार मतलब गरीबों को, मतलब जैसे इंडिया में गरीबी होती थी, अभी भी होती है, no doubt about it, but अब जैसे क्या है कि जैसे ही मतलब उन्होंने पहली बार वो देखा कि भाई लोगों के पास पहनने के लिए कपड़े भी नहीं है, तो उन्होंने अपने सारे के सारे कपड़े त्याग के वो लॉइन क्लॉथ जिसको बोलते हैं धोती, धोती सिर्फ धोती पहन ली और पूरा जीवन वो धोती में ही रहे, ठीक है, नो मैटर what. फिर जब आपके वो 1931 में भी जब गए थे वहां पे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, तब भी वो वहां पे धोती में ही गए हुए थे। उनकी भी एक जो आइकॉनिक फोटो जो बोली जाती है वो भी रखी हुई है, ठीक है। इनको फिर he is also called Bapu, और गुजराती टर्म फॉर फादर है ये बोला गया। हाफ नेकेड फकीर, मलंग बाबा और नंगा फकीर, ये मेरे को सबसे मस्त लगता है, मलंग बाबा नंगा फकीर, ठीक है। ये कबीला जो थे नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, तो यहाँ पे एक फ्रंटियर गांधी कौन है, फ्रंटियर प्रोविंस आ गया तो फ्रंटियर गांधी किसका नाम है ये आप मुझे बताइए, राइट। फिर मेन इवेंट सब क्या क्या हो रहे हैं, देखो रोवल्ट एक्ट 1909, यहाँ पे एक सेडिशन कमेटी आपकी बनाई गई थी जो दूसरों को मतलब कि भाई अगर कोई सेडिशन करे तो उसके लिए क्या किया जा सकता है, तो इसने सजेस्ट किया था ये justice Rowlatt 1918 appointed by government 1918 में। तो इन्होंने क्या कहा 1919 में कि भाई आप उनको पकड़ लो विदाउट ट्रायल। तो इससे क्या हुआ, एंगर आ गया लोगों में, ठीक है। गांधी जी ने भी डिसाइड किया कि भाई कॉल फॉर सत्याग्रह, ये क्या है, ये गलत बात है, ऐसे नहीं पकड़ सकते। तो अब इन्होंने 6 अप्रैल 1919 के लिए बोला था, बट 8 अप्रैल को इन्हीं को ही पकड़ लिया गया। तो इससे और ज्यादा इंटेंसिफाई होगी सारी की सारी एजिटेशन। खान अब्दुल गफार खान, ठीक है, हाँ खान अब्दुल गफार खान, मलंग ही रहना चाहिए, बहुत सही है। मलंग मतलब मस्त, ये टर्म आपकी यूज करी जाती है जो अपने हम बोल सकते हैं सूफी संत, सूफी संत जो होते हैं उनकी कंटेक्स्ट में भी ये चीज यूज करी जाती है, ठीक है। तो अब उसके बाद अपना क्या आ गया, यहाँ पे लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे। यहाँ पे दो लीडर, दोनों के दोनों के नाम इंपॉर्टेंट है, सैफुद्दीन एंड किचलू, सत्यपाल, ठीक है, सत्यपाल किचलू, तो SS सही है, सत सैफ, ठीक है, Saifuddin Kitchlew and Satyapal, doctor Satyapal, doctor Saifuddin, ये भी आपके प्रोटेस्ट कर रहे थे। इन दोनों को पकड़ के ले गई, तो पब्लिक मीटिंग रखी गई कि भाई इनको क्यों पकड़ा गया। तो अप्रैल 13 1919, बट यहाँ पे आपके Regent Edward Harry Dyer, general Dyer आए और इन्होंने ऑर्डर कर दिया इनको मतलब शूट करने के लिए। तो बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं था, एक ही सिर्फ रास्ता था। एंड रिसेंटली बहुत ही दुखद घटना ये थी, बहुत सारे लोग इसमें मारे गए थे, 1200 तो लिखा हुआ है, 1200 डेथ एंड मल्टीपल मतलब 1000 3-4 थाउजेंड के आसपास डेथ्स हुई थी। एग्जैक्ट फिगर अगर किसी को पता है तो प्लीज मेंशन। Then इसमें क्या है कि अभी जब रिसेंटली कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर आए थे तो उन्होंने भी मतलब इस पे दुख जताया था कि भाई ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी, और वो गए भी थे वहाँ पे, विजिट भी किया था, और ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी I think इन्होंने माफ़ी मांगी थी अभी, ठीक है। Prateek good morning, very good morning. देखो अब ये सब हो गया, तो यहाँ पे एक कमेटी बनाई गई थी फिर बाद में इसको वो करने के लिए। उस कमेटी का नाम क्या है कि भाई जो भी आपका इस टाइम पे गड़बड़ हुई तो उसमें डायर आपके रेस्पॉन्सिबल थे या नहीं थे, ठीक है। और बाद में फिर सरदार उधम सिंह, ये इंपॉर्टेंट है, इन्होंने डायर को जनरल इनको गोली मार दी थी 1940 में, पंजाब से गए थे लंदन में जाके, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। पारुल वेरी गुड, ओके ठीक है। सुमन कांग्रेस की तरफ से 11,000। Dushyant good morning. Hunter committee, yes ठीक है। हंटर एक अपना एजुकेशन में आया है और हंटर एक यहाँ पे आया है, दोनों चीजें याद रखनी है। ये हो गया। फिर उस टाइम पे टर्की और ये सब तो चल ही रहा था, टर्की में खिलाफत होते थे जो उनको एक हेड होता था, इसको इन्होंने अबोलिश कर दिया था। उसके अगेंस्ट खिलाफत मूवमेंट ये चल रहा था कि नहीं नहीं खिलाफत होना चाहिए, खलीफा की जो पोजीशन है उसको हम मानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों, ये जो खिलाफत वाला था ये बनाया किसने था, Ali brothers, Mohammad Ali and Shaukat Ali. But Mahatma Gandhi ji से इतना अटैच था, लगाव था कि भाई हिंदू मुस्लिम यूनिटी को भी ध्यान में रखते हुए बाद में जो मतलब हेड या चेयरमैन हम बोल सकते हैं, इसका बना दिया गया था महात्मा गांधी जी को, ठीक है। मौलाना अब्दुल आजाद थे, वो इस मूवमेंट को लीड कर रहे थे पहले से, ठीक है। अब उसके बाद हम आते हैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट पे। तो नॉन कोऑपरेशन 1920 से 1922 शुरू कब हुआ, फंड बनाया गया था एक, कौन सा फंड बनाया गया था यहाँ पे, what was the name of that fund, जिसमें बहुत ही कम टाइम पे 1 करोड़ रुपए आपके जमा हो गए थे, ठीक है। अब देखते हैं, देखो कलकत्ता सेशन सितंबर 1920 कि भाई इसको लॉन्च करना है, resolve in the favour of non cooperation, अब तो मानेंगे ही नहीं, आप जो भी चाहोगे, मतलब कोऑपरेट करना बंद कर दो, ठीक है। तो इसमें गांधी जी ने कहा एम हमारा स्वराज है, ultimate aim according to Gandhi ji. तो 1906 में अपन ने पहली बार देखा था कि दादा भाई नौरोजी, उनके अंदर फर्स्ट टाइम स्वराज की हमने बात करी थी। तो इसमें अब अपना ये क्या आता है, इन्होंने कहा कि आपके जो टाइटल्स हैं उनको सरेंडर करो, अटेंड मत करो, दरबार वगैरह मत अटेंड करो, पब्लिक जो भी है general public to offer themselves to military services में आप जाते हो वो मत करिए, ठीक है। अब ये तो आ ही गया खिलाफत, और इनके साथ इन्होंने सारी की सारी मीटिंग्स एड्रेस करी। एजुकेशनल बॉयकॉट, लोगों ने जाना छोड़ दिया, जो भगत सिंह मूवी में दिखाया जाता है, ठीक है, कि भाई छोटे छोटे बच्चे नहीं जाएंगे स्कूल, इतना ज्यादा क्रेज होता है। Sorry Nakul, yes very right, बिल्कुल सही नकुल एंड पारुल, तिलक स्वराज फंड, ठीक है। एजुकेशनल बॉयकॉट ये सब तो हो गया। लाला लाजपत राय यहाँ पे भी थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी, एंड और जो लीडर्स थे मेजर जो लॉयर्स थे, Motilal Nehru, C R Das, C Rajagopalachari, Saifuddin Kitchlew, Vallabh Bhai Patel और ये सब थे, इन्होंने अपनी प्रैक्टिस ही छोड़ दी, ठीक है। अब यहाँ पे एक ने जैसे दो आते हैं जिन्होंने अपना नाइटहुड रिनाउंस किया था, एक ने पहले किया था और एक ने अभी किया है। जैसे एनी बेसेंट को जब पकड़ा गया था तब एक ने अपना नाइटहुड रिनाउंस किया था, उनका नाम आप मुझे बताओ। एनी बेसेंट के अरेस्ट के टाइम पे किसने अपना नाइटहुड रिनाउंस किया था सर, जो टाइटल होता है, ठीक है। और यहाँ पे आपके प्रिंस भी आ रहे थे, प्रिंस ऑफ वेल्स, तो उनके भी अगेंस्ट काफी मतलब एम्प्टी स्ट्रीट, कोई ग्रीट करने ही नहीं आया, इन्हें लगता था कि बहुत अच्छा ही स्वागत होगा, ठीक है, स्वैग से। तो चोरा चोरी की घटना 1922, और यहाँ पे लगभग 22 पुलिसमैन थे, उनकी डेथ हुई थी। रविंद्रनाथ टैगोर एंड सुब्रमण्यम अय्यर, ठीक है, ठीक है, दोनों नाम आ ही गए हैं। स्वराज पार्टी, देखो अब क्या है, कभी भी कोई भी पार्टी होती है तो उसमें विद टाइम थोड़े थोड़े फैक्शंस आ जाते हैं, वो उसको अगेंस्ट मतलब कि भाई थोड़ा विचारों की भिन्नता है, तो वही यहाँ पे चल रहा था। इंपॉर्टेंट is किन्होंने बनाई थी स्वराज पार्टी बनाई। देखो कांग्रेस क्या चाहती थी कि भाई नहीं, हम तो इलेक्शंस वगैरह नहीं लड़ेंगे, ये जो थी सबसे पहले डिमांड कर रही थी कि इलेक्शंस में आपको लड़ना चाहिए। अब इलेक्शंस में तो Motilal Nehru and CR Das ये दोनों आए, इन्होंने बनाई एंड विद NC Kelkar, तो फाउंडेशन रखी 1 जनवरी 1923 को। इसको बोला गया कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी, ठीक है, तो मिला जुला के। और अल्टरनेटिव प्रोग्राम क्या था कि भाई आप सिविल डिसोबीडियंस तो चला ही रहे हैं, but you should enter into legislative council also, जो आपकी मोंटेगू चैम्सफोर्ड MC reforms के अंदर बनाई गई हैं, ठीक है। अब आओ जीतो, तो 1923 में इन्होंने पार्टिसिपेट किया, 45 आउट ऑफ 145 सीट्स में इन्होंने जीता। एंड आपके United central province, United province central province में, सॉरी सेंट्रल में, यूनाइटेड नहीं सेंट्रल में। Yes Ankit, you may come in, welcome, ठीक है। तो सेंट्रल प्रोविंस आपका है, यहाँ पे क्लियर मेजोरिटी आपकी थी। बंगाल में स्वराज पार्टी आपकी लार्जेस्ट पार्टी बनी थी, ठीक है। अब इन्होंने काम करना धीरे धीरे शुरू किया, बट इनकी डिमांड्स क्या थी कि भाई जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ दीजिए, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दे दीजिए और जो भी आपके रिप्रेसिव लॉज हैं उनको हटाइए। बट हुआ क्या कि CR Das ji जो थे 1925 में उनकी डेथ हो गई। उसके बाद लगभग लगभग ये पार्टी उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाई, तो it went on. तो 1926 में हम मान लेते हैं कि ये चली गई। 1923 से लेकर 1926 तक का छोटा सा सफर रहा स्वराज पार्टी का। मेंस के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, प्री के हिसाब से तीनों चारों चीजें इंपॉर्टेंट है। कौन लीडर है, कब आई कब गई, किसकी डेथ हुई थी। साइमन कमीशन आया 1927, तो साइमन कमीशन की ट्रिक है PADA, इसने बात करी थी PADA, provincial autonomy and dyarchy abolish करो, ये दो रिकमेंडेशन थी। इसका अपोज किया गया। क्यों अपोज किया गया? ये आया था रिव्यू करने के लिए। साइमन कमीशन का एक और नाम है, वन सेकेंड, हाँ, साइमन कमीशन का एक और नाम है, S से शुरू होता है, एस कमीशन। इसको रखा गया था कि 1919 27 साल के बाद हम आएंगे, ठीक है, 1929 में इसको आना था, बट आ गया 1927 में, बट ऑफिशियली 27 में कॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया, बट 28 में एंटर किया था इंडिया में, ये भी चीज याद रखनी, ठीक है। Appointed on November 1927, but I think February 1928 को ये एंटर किया था। सारे व्हाइट थे तो सब चिल्लाने लगे Simon go back, Simon go back. और यहाँ पे जब प्रोटेस्ट कर रहे थे तो लाला लाजपत राय जी जो थे उनके लाठीचार्ज हो गया था एंड उनकी डेथ हो गई थी। इसी को एवेंज करने के लिए भगत सिंह और इन्होंने सॉन्डर्स को मारा था दिसंबर 1928, ठीक है। No Indian and after 20 years, what after 20 years? फिर आपके यहाँ पे देखो नेहरू कमेटी आई है, ठीक है, नेहरू कमेटी 1928। यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू नहीं है, उनके पिताजी हैं मोतीलाल नेहरू। इन्होंने देखो ये जो बात कर रहा है साइमन कमीशन, तो ये बात कर रहे थे कि भाई हम कॉन्स्टिट्यूशन अपना खुद बनाएंगे, हम खुद बनाएंगे। How many members, ये भी बताओ, ये भी इंपॉर्टेंट है। How many members are there in Simon Commission, were there in Simon Commission? Good morning Geeta. तो अब यहाँ पे आपका आ गया है, तो मोतीलाल नेहरू और तेज बहादुर सप्रू ये अपने चल ही रहे हैं, चीफ आर्किटेक्ट ये बोले जाते हैं। तो इसकी ट्रिक याद रखना, डीजे। मैंने ये याद रखा था कि नेहरू कमेटी आई तो डीजे लीफू आया था, लीफू, और इसने बहुत अच्छा गाना बजाया था सोशल कल्चरल हार्मोनी और यूनिटी, उसको ध्यान में रखते हुए। तो डीजे लीफू क्या है? डीजे लीफू क्या है कि इनकी डिमांड्स हैं, ये चार जो मेन डिमांड्स हैं, डी फॉर डोमिनियन स्टेटस, ठीक है, J for joint electorate, L I ली क्या है, लिंग्विस्टिक जो प्रोविंसेस की डिमांड हो रही थी वो पहली बार यहाँ पे आपकी हुई है। एंड then FU है फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स की भी पहली बार नेहरू कमेटी की ही रिपोर्ट में इसको रिजेक्ट कर दिया जिन्ना ने। जिन्ना अपना लेके आया 14 पॉइंट प्रोग्राम, बस इतना ही याद रखना है, 1929। 7 members, yes 7 is right, 7 members.
उसके बाद आपका आ गया नेहरू रिपोर्ट, तो इसमें अपने 14 पॉइंट दे दिए भाई। Lahore session very very important, दिसंबर 1929, 26 जनवरी 1930 को हमने क्या बनाया था अपना फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे ट्राइकलर कौन सी रिवर पे फहराया गया था, what is the name of that river, ये आपको कमेंट्स में बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेसिडेंटशिप किसकी थी 1929 में, जवाहरलाल नेहरू की। पूर्ण स्वराज डे, कंप्लीट इंडिपेंडेंस मनाया गया, और that is the only reason कि अपना जो रिपब्लिक डे है वो 26 जनवरी को मनाया जाता है। दीक्षा, ममता, अमित, रावी, ठीक है। डांडी मार्च, तो फिर बाद में आए, बोले कि भाई डांडी से लेके मार्च करेंगे, मार्च करेंगे, बिना मार्च करे रुका नहीं जाता। इंपॉर्टेंट डेट क्या है, कहाँ, पहली चीज तो कितने फॉलोअर्स है, 78 फॉलोअर्स को लेके ये गए साबरमती आश्रम से लेके डांडी मार्च तक। सवाल पूछा जाता है कहाँ से शुरू है, कहाँ पे खत्म है। नवसारी डिस्ट्रिक्ट में आपका डांडी आता है, यहाँ पे गए और कानून तोड़ा इन्होंने। तो कानून क्या तोड़ा कि भाई कानून जो है, दीपिका गुड मॉर्निंग, ये था कि आप नमक नहीं बना सकते, और नमक एक आपकी क्या है, बहुत ही कॉमन जो यूटिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन बोलते हैं नमक को। तो गांधी जी ने कहा it is oppressive thing कि भाई जो कॉमन चीज है आप उसको मना कर रहे हैं। तो ही पिक्ड अप सॉल्ट और उन्होंने इसको खत्म किया कि भाई अब तो हम बनाएंगे, अब आपको पकड़ना है तो पकड़ लो, ठीक है। तो ये था। अब यहाँ पे नेशन वाइड प्रोटेस्ट होने लगी, सिविल डिसोबीडियंस और बाकी सारी चीजें तो वही चलेंगी, बॉयकॉट करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, आजादी चाहिए चाहिए बिल्कुल, ठीक है। गढ़वाल, अब यहाँ पे क्या था, जो लोग ये कि प्रोटेस्ट चल रहा था, ठीक है, दो तीन लीडर्स थे, फेमस है, मूवी में भी दिखाया गया है। तो इनको बोला गया कि भाई पेशावर में, ये एक अलग है, वो एक अलग था जिसके मैं बात कर रहा था। ये यहाँ पे इंडियन सोल्जर्स जो थे उन्होंने मतलब आर्मी में इनको बोला गया कि आप फायर करिए, बट इन्होंने मना कर दिया था। एंड गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया 5 नवंबर 1930। अच्छा वो क्या था, वो कौन कौन से लीडर्स थे जो मतलब पिट रहे थे, चल रहे थे, पिट रहे थे, चल रहे थे, उसमें दो तीन इंपॉर्टेंट नाम आते हैं, उनके नाम बताओ। 7-8 person, nice, very good Ajit. ठीक है, लगभग लगभग 1 लाख लोगों को जेल में डाल दिया, पता नहीं कहां से इतने लोगों को डाल दिया। ठीक है, साइमन कमीशन का दूसरा नाम, उसका नाम था स्टैट्यूटरी कमीशन।
Sarojini Naidu, yes. Statutory commission, Sarojini Naidu बिल्कुल ठीक है। एक और थे इंपॉर्टेंट लीडर अपने थे, मेल लीडर, उसका नाम भी बताना है। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस फिर आपकी हुई 1930 की भाई साइमन कमीशन जो लेके आया है, जिसने जो रिकमेंडेशन दी है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो प्रपोज किया गया सेल्फ गवर्नमेंट को, यहाँ पे वही था प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को प्रपोज किया गया था और डायरकी को अबोलिश करो, ठीक है। बट सारे के सारे मतलब जैसे यहाँ पे क्या है इंपॉर्टेंट क्या है कि कांग्रेस नहीं गई, ठीक है, अदर पार्टीज गई, बट क्या सक्सेसफुल हो पाएगी? प्रीमियर पॉलिटिकल पार्टी जो आपकी कांग्रेस है वही पार्टिसिपेट करने नहीं जा रही है, तो नहीं हो पाएगा। तो पहली फेल हो गई। उसके बाद दो आपके मॉडरेट्स सप्रू और जयंकर आए, ठीक है। इन्होंने बात करी गांधी जी से, बोला कि गांधी जी मिल लो, तो यहाँ पे 6 मीटिंग्स हुई इरविन के साथ और एक पैक्ट हुआ, ठीक है, 5 मार्च 1931, जिसको इरविन पैक्ट भी बोला जाता है, Gandhi Irwin pact, Delhi pact भी शायद इसी को ही बोला जाता है, ठीक है। 2-3 आएंगे दिल्ली के नाम से, दिल्ली मैनिफेस्टो, दिल्ली पैक्ट, हाँ ये लिखा हुआ, अभी मार्क नहीं है ना तो ध्यान नहीं रहेगा। तो Delhi Irwin pact, Delhi pact इसको बोला जाता है। अब यहाँ पे ये एग्री हुआ कि चलो ठीक है मैं जाऊंगा सेकंड कॉन्फ्रेंस में जाके मिल के आऊंगा। यहाँ पे नेहरू जी ने कहा था कि this is the way world ends, not with a bang but with a whimper, ठीक है। ये रिमार्क नेहरू जी ने कब दिए थे? 1931, ये ध्यान रखना है, ठीक है। कमला देवी चट्टोपाध्याय, सरोजिनी नायडू, एक मेल लीडर हो रहा है जो रह रहा है सबका, ठीक है, मुझे भी याद नहीं आ रहा, याद आए तो देख लेंगे। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस आपकी हुई है 1931, यहाँ पे ये गए और जो मैं बता रहा था कि भाई फकीर की तरह, ठीक है, तो वैसे भी कुछ ज्यादा एक्सपेक्टेड नहीं था, गए बात करी तो सारा का सारा उतना फेल हो गया, ठीक है, फेल्ड, could not agree. यहाँ पे रामसे मैकडोनल्ड इनके प्राइम मिनिस्टर होते थे, तो इनकी थी कि भाई कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाना है एंड जो बेसिक इंडियन डिमांड्स चल रही हैं अभी कि भाई डोमिनियन स्टेटस और ये सब वो सब, तो दिल्ली मैनिफेस्टो बताओ भाई, दिल्ली पैक्ट तो बता दिया, किसी को पता है दिल्ली मैनिफेस्टो तो बताए, बाकी मैं बाद में बताऊंगा किस चीज से रिलेटेड है, पर्टिकुलरली एक इवेंट और उससे रिलेटेड है। तो communal award very very important, कब आए थे? अगस्त 1932। इसमें बात क्या हो रही थी, अभी तक जो सेपरेट इलेक्टोरेट जो अपने 1909 में आए हैं, ठीक है, वो हिंदू मुस्लिम रिलीजन के बेस पे थे। अब within the religion, Hindu religion में ही आपके कास्ट के बेसिस पे डिप्रेस्ड जो क्लासेस हैं उनको बोला गया कि भाई अब आप इनको भी रिजर्वेशन देना शुरू करो। तो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन इन पे एक्सटेंड किया गया रामसे मैकडोनल्ड, और ये दोनों ध्यान रखने हैं। फादर ऑफ कम्युनल अवार्ड बोला जाता है रामसे मैकडोनल्ड को।
ठीक है। Did Ambedkar attend all the RTC? I think so he did, but I am not sure, ठीक है, यस he must. अब यहाँ पे आपका आया तो ये देखो गांधी जी क्या है कि जब भी कोई ऐसी चीज होती है कि कह देते हैं खाना नहीं खाना, ठीक है, रूस के बैठ गए, बस भाई खाना नहीं खाएंगे, तो सारे के सारे लीडर्स आए, बनाया। तो मेन थे मदन मोहन मालवीय, भीमराव अंबेडकर, MC राजा, ये लोग आए, इन दोनों ने और गांधी जी ने मिलके फिर आपका साइन किया था पूना पैक्ट। पूना पैक्ट में बोला कि ठीक है आप इसको कम्युनल तरीके से मत देखिए, हम इनको रिजर्वेशन दे देते हैं, ज्वाइंट रिप्रेजेंटेशन की आप बात करें, ठीक है, तो उस पर आप आखिरी में एग्री हो गए, इन्होंने इसको कम्युनल को अबेंडन कर दिया, ठीक है। तो पूना पैक्ट में क्या हुआ, वेरियस जो सबके सब ये थे और हरिजन्स की तरफ से अपने भीमराव अंबेडकर जी आए थे। तो यहाँ पे 71 आउट ऑफ 148 तो आपके प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स में, सेंट्रल में 18% इन टोटल जो है रिप्रेजेंटेशन दे दिए गए। ज्वाइंट इलेक्टोरेट, ज्वाइंट मतलब आपके हिंदूज भी वोट करेंगे सारे के सारे, ठीक है। गांधी जी के बेटे, अच्छा मणिराम, ठीक है, ओके, मणिराम हो सकता है, बी भी और कोई भी हो सकता है शायद, एक और मिस हो रहा है। थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस आपकी हुई, ये 1932 हुई, बट फिर से अगेन कोई काम नहीं हुआ, सारे के सारे लीडर्स जेल में थे, ठीक है, क्योंकि इरविन ने पकड़ के जेल में डाल दिए थे, ये आपका वो चल ही रहा था। फिर यहाँ पे अब उसके बाद आया है 1935। 1935 इसको अपना क्या बोला जाता है, बेस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। बहुत सारी चीजें हमने ली है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन और ये सब वो सब, ठीक है। तो ये सारी चीजें अपने यहाँ से चल ही रही हैं। साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दे ही दी थी, इसकी जो रिकमेंडेशन थी वो इन्होंने आपकी मान ली थी, ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। Then यहाँ पे आपकी लिस्ट आई, 3 लिस्ट आई, और वो सारा तो अपना पॉलिटी का हिस्सा रहता है। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि जो भी साइमन कमीशन बोल के गया था कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दो, यस, डायरकी अबॉलिश करो, yes, PADA, provincial autonomy dyarchy abolish, ठीक है, ये हो गया। मिनिस्टर्स को रेस्पॉन्सिबल बना दिया गया। ऑल सेक्शन यूनानिमसली रिजेक्टेड कि भाई ये जो आप कह रहे हैं ये नहीं चाहिए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारे लिए बना के दो, ठीक है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पे आप इलेक्ट करो। अब यहाँ पे नेहरू जी ने कहा था कि जो आपका 1935 एक्ट है, एक it is a new charter of bondage, ठीक है। इस टाइप के जो भी कमेंट्स रहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसे blank cheque, oh sorry post dated cheque, किस कमीशन के रिकमेंडेशन को बोला गया कि it is a post dated cheque, Gandhi ji ने बोला था।
पोस्ट डेटेड चेक, ये इंपॉर्टेंट है, किस में आया था ये आपको बताना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि आप फिर बाद में इलेक्शन हुए, कांग्रेस जीती, उसने 6 प्रोविंसेस में first and then another 2 में भी अपनी मिनिस्ट्री बनाई। मुस्लिम लीग ने कहा कि मतलब वो उतना नहीं जीत पाए थे, तो दे वर not happy. उसने कहा कि Congress was drunk with power and the oppressive against Muslim, बस ऐसा कुछ भी नहीं था। Thank you Ajit. 1 April 1935 RBI बना था। आरबीआई क्रिप्स मिशन बिल्कुल ठीक है। अब आरबीआई का इन्होंने बोल ही दिया, तो आरबीआई एक्ट आपका कब आया, which year, ठीक है। तो कांग्रेस मिनिस्टर्स फिर बाद में ये आ तो गए बट रिजाइन किया, क्यों? क्योंकि आपका वर्ल्ड वॉर जो हुई सितंबर 3 1929, इन्होंने आपको विदाउट कंसल्टिंग इंडिया को भी एक पार्टी बना दिया। फिर ये सब लोग इससे शार्प क्रिटिसिज्म किया गया, खुश नहीं थे, इन्होंने डिमांड किया कि भाई हमें तो इंडिपेंडेंट करो, ठीक है, बट ब्रिटेन कर नहीं सकता था, इनको रिजेक्ट कर दिया गया डिमांड की भाई ये इम्प्रैक्टिकल है, इस टाइम पे वॉर चल रही है, तो रिसोर्सेज चाहिए, लोग चाहिए। 1934 44 and Shashi gives 1935. Shashi 1934 is the correct answer. 34 में एक्ट आया था, 35 में आपका बना था। अब एक चीज और रिवाइज कर लेते हैं। 1980, 81, 82, 83 नाबार्ड एक्ट आया था एक अलग सन में, नाबार्ड फाइनलाइज बना था एक अलग सन में। आपसे सवाल मैं पूछ रहा हूँ, नाबार्ड एक्ट कब आया था? सवाल के हिसाब से आंसर करना है, do not give answer according to your own whims and fancies. सवाल के हिसाब से आंसर करना है। नाबार्ड एक्ट, तो चलो ये तो ही है कि भाई इन्होंने रिजेक्ट कर दिया, इम्प्रैक्टिकल है, कोई नहीं कोई नहीं। एंड यहाँ पे और इन्होंने सारों ने रिजाइन कर दिया था। अब डे ऑफ डिलीवरेंस, इनकी जो रिजाइनिंग है जिन्होंने सेलिब्रेट करी day of deliverance, partition day एक ये रहेगा। 1981 एक्ट 82 में बना है, निभा उसको करेक्ट करो, बाद में करेक्ट कराया गया। 1981 82, 81 में एक्ट 82 में बना है, ये अपने HCS के सवाल है, ठीक है। पाकिस्तान रेजोल्यूशन, अब ये ध्यान रखना है, डे ऑफ डिलीवरेंस, ठीक है, ये तो हो ही गया। अब पहली बार जैसे लाहौर रेजोल्यूशन मार्च 24 1940, 1930 में पहली बार इकबाल ने सजेस्ट किया था कि सारी की सारी जो प्रोविंसेस हैं आपकी, फ्रंटियर प्रोविंस, बलूच, सिंध, कश्मीर, इनको मिला के एक फेडरेशन बनाएंगे। यहां से एक आइडिया आया चौधरी रहमत अली के पास, उन्होंने टर्म दी पाकिस्तान, PAKSTAN, ठीक है, इनको कंबाइन करते हुए लेटर ये पाकिस्तान बना। अब जिन्ना ने क्या किया, इन दोनों के जो आइडिया था इसको मिला देते हैं, और ये जो टर्म दी थी ये एक कैम्ब्रिज में पढ़ते थे स्टूडेंट होते थे उस टाइम पे इन्होंने बनाया था।
ठीक है, तो ये आया। फिर लोगों में मतलब तीनों के तीनों को मिला के अभी तक सिर्फ ये विजन चल रहा था कि भाई ऐसा कुछ होना चाहिए, बट इसको रियलिटी की तरफ धीरे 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 कौन लेके गए, जिन्ना लेके गए। Lahore resolution very very important 1940, और यही से आपका पाकिस्तान रेजोल्यूशन पास हुआ। और इन्होंने जो बाद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो फेडरल स्कीम थी कि भाई एक ही फेडरेशन बनेगी एंड ऑल this things, उसको भी रिजेक्ट किया। 1940 ये तो आ ही गया। अब बाद में क्या हुआ, अब थोड़ा सा अपन इसकी तरफ आते हैं कि इंडिपेंडेंस की तरफ दोबारा से। तो viceroy Linlithgow 1940 came out with certain August offer. इसको प्रपोजल अगस्त में आया था, अगस्त ऑफर 8 अगस्त डेट इंपॉर्टेंट याद रखनी है। और कहां से ये लॉन्च हुआ था क्विट इंडिया मूवमेंट, ये आप मुझे बताओ। What was the place जहां से लॉन्च हुआ था, उस पर्टिकुलर प्लेस का नाम और उसका नाम भी। माउंट बैटन स्कीम ये नहीं है, माउंट बैटन स्कीम आपका 3 जून जिसको हम बोलते हैं माउंट बैटन प्लान कसाना, वो है। यही ध्यान रखना है अपने को, मुस्लिम लीग के सेशंस पे ज्यादा फोकस करने का नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे अगस्त ऑफर देखो, अगस्त ऑफर में CDE constitutional जो आपकी असेंबली है उसकी डिमांड हुई थी, डोमिनियन स्टेटस आपका दिया गया था, मतलब जो मान ली गई थी अगस्त ऑफर में कि आपको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना सकते हो, डोमिनियन स्टेटस मिलेगा, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आपका पार्टिसिपेशन और इंक्रीज किया जाएगा। तो ये तीन चार चीजें यहाँ पे CDE की तरफ से थी, पर इन्होंने मना कर दिया कि भाई ये आप क्या बातें कर रहे हो, ये तो बहुत ही पुरानी बात है आपकी, ठीक है। और मौलाना अब्दुल आजाद ये प्रेसिडेंट होते थे उस टाइम पे कांग्रेस के, इन्होंने रिजेक्ट किया। मुस्लिम लीग ने welcome किया था कि भाई ठीक है, but would be adopted without ensure. हाँ, मुस्लिम लीग ने welcome किया बट बोला कि मुस्लिम्स के बिना कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट नहीं किया जाएगा। और यहीं से इन्होंने कहना शुरू किया कि पार्टीशन ऑफ इंडिया के बिना कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती। तो ये बेसिकली आपका अगस्त ऑफर फेल हो गया। बट जैसे ही अगस्त ऑफर फेल हुआ उसके बाद लोगों ने गांधी जी ने कॉल किया इंडिविजुअल सत्याग्रह, ठीक है, एक एक लोग जाके बैठने लगे। गोवालिया टैंक मुंबई, बिल्कुल सही जवाब है, पारुल, आलोक, अमित एंड सारथी, ठीक है। अब बट यहाँ पे ध्यान रखना है, फर्स्ट कौन थे, विनोबा भावे जो सिविल डिसोबीडियंस में गए। सेकंड कौन थे, नेहरू और पटेल जी, ठीक है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, बट अगेन ज्यादा कुछ हो नहीं पाया, बहुत सारे लोगों को अरेस्ट कर लिया गया। फिर आपका है क्रिप्स मिशन। क्रिप्स ने भी लगभग लगभग सेम बात करी, स्टैनफोर्ड क्रिप्स 1942, ठीक है। अब थोड़ा प्रेशर तो आ रहा है इसीलिए बार बार वो आ रहे थे। अब हुआ क्या था कि भाई जापानीज जो है एडवांसमेंट हो रही थी टुवर्ड्स इंडियन बॉर्डर्स, तो इन्हें फिर से कुछ चाहिए था कि भाई कोऑपरेशन करो। तो कोऑपरेशन आप कैसे मांगते हैं फिर से कि भाई दिखा रहे हैं कि हम आपके लिए काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, क्रिप्स भेज दिया। बट अगेन इसने भी प्रपोज किया डोमिनियन स्टेटस, गांधी जी ने बोला कोई भी पार्टी, नो पार्टी एग्रीड। तो यहाँ पे इसको बोला था पोस्ट डेटेड चेक, और On a crumbling bank, एक मतलब डूबता हुआ बैंक है और उसी का पोस्ट डेटेड चेक है, जब वो डूब जाएगा उसके बाद की डेट दे रखी है। तो क्विट इंडिया मूवमेंट 8 अगस्त 1942 कहाँ से शुरू हुआ? ग्वालियर टैंक मुंबई से। अब यहाँ पे गांधी जी ने दो स्लोगन दिए, डू और डाई, करो या मरो, एंड क्विट इंडिया, ठीक है। अब वायलेंस वाली जो चीज थी उसको भी गांधी जी ने एक किसी न किसी तरीके से एक्सेप्ट कर लिया था कि भाई ये तो होनी ही है, तो इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी भी सारी की सारी गवर्नमेंट की है। लोग सारी की सारी सर्विसेज छोड़ छोड़ के आपके पार्टिसिपेट करने लग गए थे। यहाँ पे बहुत सारे अंडरग्राउंड एक्टिविटीज, जीपी लोहिया, अरुणा आसफ अली, उषा मेहता, एक इन्होंने रेडियो भी चलाया था उषा मेहता ने। तो ये सारा का सारा मिलके आपका काम कर रहा है, ठीक है। वायलेंस बढ़ने लगे, पैरेलल गवर्नमेंट कहाँ कहाँ बनने लगी, बहुत सारी जगह पैरेलल गवर्नमेंट्स बनी है, ये ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बलिया, और इनके वो भी ध्यान रखना है, चिंटू पांडे। देखो बलिया यूपी, यूपी में आपकी क्या आई थी, जो चिंटू पांडे है अपने, दबंग, दबंग थी, उसमें चिंटू पांडे था। तो चिंटू पांडे बलिया में सबसे पहली गवर्नमेंट बन रही parallel. Then Tumluk, Tumluk Midnapore West Bengal, Satish Samant, ठीक है, सतीश सामंत ये इसके थे, सामंत साहब हैं आपके तुमलुक में, वेस्ट बंगाल में। बलिया में है चिंटू पांडे। एंड then सतारा, ये सबसे लंबी चली थी, longest term parallel government YB Chauhan and Nana Patil. Nana Patil, YB Chauhan दोनों नाम याद रखना है, चिंटू पांडे याद रखना है, सतीश सामंत याद रखना है, तीनों नाम याद रखना है, ठीक है। नाना पाटिल, YB Chauhan. Talcher Orissa में भी हुई थी, बट गवर्नमेंट ने इसको क्रश कर दिया था, ठीक है। यूसुफ मेहरअली, इन्होंने ये टर्म बनाई थी आपकी क्विट इंडिया। अब यहाँ पे गांधी जी फिर से 21 दिन के फास्ट पे चले गए थे। 13 दिन बाद इनकी कंडीशन थोड़ी सी डिटेरियोरेट हो गई थी, बट फिर भी किसी न किसी तरीके से चला आए, ठीक है। हो गया, फास्ट हो गया, ये सब हो गया, लोग बड़े ही वो चल रहे हैं, चल रहा है। इन्होंने कंडेम नहीं किया फर्स्ट टाइम वायलेंस को। Then आपके यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट आता है सी राजगोपालाचारी फॉर्मूला, जो भी आपका डेडलॉक चल रहा है, ठीक है, मुस्लिम लीग के साथ और इनके साथ, तो प्रपोज किया एक कमीशन चक्रवर्ती सी राजगोपालाचारी। तो ये जो फर्स्ट आपके बोले जाता है माउंटबेटन के बाद फर्स्ट इंडियन जो हमारे गवर्नर जनरल थे, ठीक है। फास्ट जो वायलेंस चल रहा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट आपकी बातें नहीं मान रही है उन, और जो बहुत ज्यादा वायलेंस हो गया है उसके ही अगेंस्ट, कि भाई इसके पीछे रीजन क्या है। वन सेकेंड, ये कह रहे हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ही आपका कारण है इस वायलेंस का, ठीक है। तो उसके लिए फास्ट कर रही है कि उसको थोड़ा सा मतलब एटीट्यूड अपना चेंज करना पड़ेगा ब्रिटिश गवर्नमेंट को।
ठीक है। तो ये आपका हो गया है। यहाँ पे भी ये सी राजगोपालाचारी था, इन्होंने बेसिकली बात क्या करी थी कि भाई ज्वाइंट इलेक्टोरेट ले लो और प्लेबिसाइट करा देंगे, बेसिकली बात ये थी। अपॉइंट किया गया कमीशन कि डिमार्केट करने के लिए नॉर्थ वेस्ट या ईस्ट में आप कौन कौन सी प्रोविंसेस में क्या क्या चाहते हैं, प्लेबिसाइट कराएंगे अडल्ट सफरेज के बेसिस पे। बट यहाँ पे भी मुस्लिम लीग क्या बोलने लगी कि भाई जो भी है यहाँ पे, जैसे जो भी प्लेबिसाइट होगा मतलब ओनली मुस्लिम्स पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब ये कौन सी बात हुई, अदर मतलब जो दूसरे अपने वो है मुस्लिम्स हैं जो आपकी मुस्लिम लीग से अटैच नहीं है, तो उसमें क्या है, उसमें तो अपन कुछ नहीं कर सकते, मतलब वो क्यों नहीं पार्टिसिपेट करेंगे भाई, मुस्लिम लीग ही मुस्लिम लीग क्यों। और यहाँ पे हिंदू लीडर जो हमारे वीडी सावरकर भी हैं, तो उन्होंने भी इसको कंडेम किया। थोड़ा सा वीडी सावरकर के बारे में बताना, देखो मुझे एक इसको अपन आराम से ले लेंगे, उतना डिटेल में कि भाई डायरेक्टली मैं अभी आपको बता पाऊँ, मुझे उस चीज़ की अभी उतनी नॉलेज है नहीं, ठीक है। But definitely I will look into it, और इवनिंग वाले सेशन में अपन इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे, जो जो चीज़ें अपनी मतलब वीडी सावरकर से रिलेटेड अपनी इंपॉर्टेंट होनी चाहिए या हमें पता होना चाहिए वो अपन देख लेंगे, ठीक है। बाकी जैसे अपन ने इसमें देखा था फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस या फिर फर्स्ट इंडियन, जो इन्होंने बुक लिखी थी इस टाइप की, first war of independence and first Indian, ये दोनों के दोनों किसके थे, वीडी सावरकर के थे। हिंदू नेशनलिस्ट थे, ये ध्यान रखना है बस थोड़ा सा, जैसे अगर दोनों की तरफ से जाए, और जो अखंड भारत और ये सब का जो कंसेप्ट है वो भी आपका यहीं से ही आया है, ठीक है, वीडी सावरकर जी से। और बाकी जैसे इनका जन्म कहाँ हुआ और क्या था क्या था क्या नहीं था वो अपन बाद में देखेंगे, ठीक है। फिर हाँ, वेवल प्लान, अब क्या हुआ, वेव क्या होती है, वेव ऐसे ऐसे चलती है वेव, तो एक इसमें क्रेस्ट है एक ट्रफ है, तो आधा आधा। तो यहाँ पे बेसिकली बात यह थी कि आधा हाफ हाफ कर लेंगे भाई, आधा मुस्लिम लीग को दे दो आधा इसको दे दे, बेसिकली इसी सिचुएशन को शॉर्ट आउट करने के लिए ये इसकी रिकमेंडेशन में था, ठीक है। यहाँ पे सिचुएशन फिर से डिटेरियोरेट हो रही है 1945, ठीक है। बट जब मतलब जापान वाली सिचुएशन गड़बड़ होगी, मतलब जापान हार गया था एंड ये चीज तो हुई है, ब्रिटिश गवर्नमेंट अब कंपेल हो रही है कि कोई ऐसा प्लान लाया जाए जो इंडियंस को सेटिस्फाई कर सके। लॉर्ड वेवल को भेजा गया वेवल प्लान के साथ। अब हाफ हाफ क्या है, ये जो हाफ हाफ है इसमें 50% रिप्रेजेंटेशन तो आपका मुस्लिम्स के लिए है and half of the member जो आपके एग्जीक्यूटिव काउंसिल में है वो आपके इंडियंस होंगे। ये दो डिमांड्स आपकी यहाँ पे मानी गई कि वेवल प्लान जो हमारा एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल, उसमें जो स्ट्रक्चरल चेंजेस है कि 50% ऑफ the members आपके इन्हीं से ही रहेंगे, बैलेंस रिप्रेजेंटेशन आपका रहेगा, equal representation to Hindu and Muslim. तो वेव से याद रखना है, वेव वेव हाफ हाफ, तो दो हाफ डालेंगे, एक अपना मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन से रिलेटेड और एक यहाँ से।
अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसके बाद कॉन्फ्रेंस हुई तुरंत 22 प्रोमिनेंट इंडियन लीडर्स की शिमला में, वेवल आया था, शिमला में गया था, वहां पे गए, बैठे, बात करी, बट अगेन कुछ नहीं निकला, ठीक है, क्योंकि कम्युनलिज्म, आधा आधा रिप्रेजेंटेशन आप दे रहे हो, तो अगेन ये चीज उसी को दिखा रही है। मुस्लिम लीग फिर से वही बोल रही है कि भाई इसमें जो 50% जो मेंबर्स रहेंगे मुस्लिम्स के, वो भी हमारे मुस्लिम लीग के ही होने चाहिए, तो वो एक अलग चीज है, फिर इसको भी फिर से मना कर दिया गया, ठीक है। अब हम देखते हैं फिर आपकी हुई थी आईएनए ट्रायल्स जो हमारे चल रहे थे, ठीक है। आईएनए ट्रायल्स में जो मतलब आर्मी और इन सब के थे, आर्मी नेवी और यहाँ के, तो उनको पकड़ लिया गया था। अब उनकी ट्रायल्स चल रही थी। तीनों नाम इंपॉर्टेंट है, पीके सहगल, शाहनवाज एंड गुरबख्श सिंह ढिल्लों। तीनों लीडर्स के आपके जो सोल्जर्स थे उनको पकड़ लिया गया। तो एक बहुत ही नेगेटिव फीलिंग सबके अंदर जनरेट हो गई थी। रेड फोर्ट में इनके ट्रायल्स हुए थे, ठीक है। अब चल तो क्या रहा था, वैसे तो गांधी जी ने कंडेम किया था कि भाई पुलिस आर्मी और इन सबको आपके उसको अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो ये आ गया प्रेशर टू इंडियन ओपिनियन कि भाई इनको मतलब अगर कन्विक्ट कर दिया गया तो बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाएगी। तो यहाँ से आपके आईएनए कन्विक्ट जो थे उनकी ट्रायल चल रही थी। अब सबसे इंपॉर्टेंट कौन कौन थे, भूलाभाई देसाई, तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अली जिन्ना। देखिए अभी तक मतलब मोहम्मद अली जिन्ना भी जा रहे हैं, बट फिर भी मतलब थोड़ा थोड़ा वो चल रहा है। फिर इन the mid आपका आजाद हिंद फौज, इसका अपन थोड़ा सा कंटेक्स्ट और बैकग्राउंड देख लेते हैं कि भाई यहाँ पे क्या हुआ था। तो आजाद हिंद फौज जिसको अपन इंडियन नेशनल आर्मी बोलते हैं, देखो साउथ ईस्ट एशिया वहां पे जब लड़ाई चल रही थी वर्ल्ड वॉर 2, जापानीज ने बहुत सारे सोल्जर्स को पकड़ लिया। ये सारों ने एक कॉन्फ्रेंस करी टोक्यो में। फिर बैंकॉक कॉन्फ्रेंस आपकी हुई 1942, इसके रास बिहारी बोस, ठीक है, घोष नहीं बोस, रास बिहारी बोस ही थे जो 1911 हार्डिंगे पे जो अटैक हुआ था उसमें इन्होंने किया था, ठीक है। बड़े बड़े लॉयर्स ने लड़ा, यस, मोटा भाई प्लान, सही बात है, मोटा भाई प्लान ही आएंगे अब तो। तो रास बिहारी बोस थे elected as a president of the league, और ये मोहन सिंह जी हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इनका ये ब्रेन चाइल्ड था कि भाई आजाद हिंद फौज जैसी चीज बनानी है। तो formed by Ras Bihari Bose in 1942, 1943 reorganise किया सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस ने कैसे, ये भी आपके बर्लिन गए 1941 में, यहाँ पे इंडियन लीग बनाई, ठीक है। और ये सिंगापुर में भी आईएनए बनी थी सिंगापुर में, इन्होंने ज्वाइन किया था 1943 में, और यहीं पे इनको लीडरशिप दी गई। 42 बनाई रास बिहारी बोस ने, 43 अब यहाँ से आ गया, ठीक है। प्रोविंशियल गवर्नमेंट ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ बनाई गई थी, सिंगापुर में। किसने बनाई गई थी, सुभाष चंद्र बोस ने। Good morning Deepak.
ठीक है। INA had 3 fighting brigade, जिसमें नाम क्या थे, सुभाष, गांधी और नेहरू, तीनों के नाम रखे गए, और एक था रानी झांसी ब्रिगेड। 4 मेन ब्रिगेड आपकी हैं जो एक्सक्लूसिवली वुमेन ब्रिगेड बोली जाती है, ठीक है। बट जब जापान हार गया तो ये भी धीरे धीरे डेथ होगी, मतलब died INA also. And Bose जो थे उनकी डेथ हो गई थी जब वो ताइवान के ऊपर से जा रहे थे, अगस्त 18, 1945। अब हर जगह रोष ही रोष चल रहा है। हमारी नेवी में भी एक तो उनकी वर्किंग कंडीशन खराब है, उनकी कोई बात नहीं सुन रहा है, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, खाना अच्छा नहीं मिल रहा, तो इन सब की वजह से इन्होंने भी वहां पे IMS तलवार याद रखना है, उस पर लिख दिया था quit India, HMS sorry, HMS तलवार इनका एक जहाज होता था, रुक गया था तो उस पर लिख दिया था, ठीक है। वल्लभ भाई पटेल, जिन्ना, इन्होंने इनको परसुएड किया था कि भाई सरेंडर कर देते हैं, ठीक है, तो सरेंडर करवा दिया गया। गांधी जी ने भी इसके अगेंस्ट में ही शुरू, मतलब कंडेम करना, ठीक है, तो वो हो गया। पर एक चीज है, यहां से आंख खुल गई है ब्रिटिश गवर्नमेंट की कि भाई अब तो सिचुएशन बिगड़ चुकी है और आप मतलब अगर आपकी फोर्सेस ही आपके अगेंस्ट चली जाएंगी तो आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे फिर नेक्स्ट जो आया, इनने रिकमेंडेशन में जो आया वो जून 1946, मार्च जून कैबिनेट प्लान। कैबिनेट्स क्या होते हैं, जैसे मान लो ये 3 कैबिनेट है, तो इन्होंने बोला कि 3 कैबिनेट बना लो, A B C, ठीक है, ग्रुपिंग्स, ये ग्रुप वो ग्रुप वो ग्रुप, वो नहीं देखेंगे अभी, ऐसे ही ध्यान रखना है बस, ठीक है। तो कैबिनेट्स बनाएंगे और ये कैबिनेट मिशन आया, उसमें क्रिप्स भी था, Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence, AV Alexander, इन्होंने इंडिया को विजिट किया, अलग अलग पार्टियों से मिले, बट सेटिस्फैक्टरी सॉल्यूशन अभी भी नहीं आया। सजेस्ट किया कि एक इंटरिम गवर्नमेंट आप बना लीजिए, बना लेंगे। मुस्लिम लीग ने एक्सेप्ट किया इसको, बट अगेन फिर से वही कि भाई सेपरेट मुस्लिम स्टेट चाहिए। कांग्रेस ने भी इस प्लान को एक्सेप्ट कर लिया था कि जी ठीक है, ये जो 3 वाला फॉर्मूला है ये भी ठीक है, ये भी चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अपना क्या था, डायरेक्ट एक्शन कैंपेन। अब ये मुस्लिम लीग का था 1946। ये क्या है कि अब नहीं चाहिए सब कुछ, अपने को डिफरेंट ही चाहिए। तो provoked by the success of, क्योंकि कांग्रेस को बहुत सारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में वोटिंग मिल गई थी, मुस्लिम लीग को उतना मिल नहीं पाया, तो पावर सबको चाहिए होती है, तो उसी के लिए ही इन्होंने एक लॉन्च कर दिया डायरेक्ट एक्शन कैंपेन अगस्त 16, 1946। अगर देखेंगे तो एक दिन बाद 1947 के एक साल एक दिन पहले, मतलब एक साल होने से एक दिन पहले हम बोल सकते हैं 15 अगस्त को अपन आजाद हुए, तो 16 अगस्त को एक साल पहले, पूरा एक साल पहले से नहीं, बस उससे पहले, ठीक है। तो ये इन्होंने 16 अगस्त 1940, डेट इंपॉर्टेंट है, very very important, direct action day. Interim government बनाई गई, 14 इसमें रखे गए थे, 7 कंटिन्यूड हुए 1947 के बाद, नए ऐड करे गए थे भीमराव अंबेडकर जी बाद में, पंडित जवाहरलाल नेहरू ये लीड कर रहे थे, ठीक है, ज्वाइंट, बट मुस्लिम लीग इससे अगेंस्ट ही रही, विड्रू कर लिया कि भाई नहीं हम इसमें नहीं रखेंगे, कैबिनेट मिशन भी नहीं रखा। अब आपकी फॉर्मेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ठीक है। अब असेंबली दिसंबर 9 1946 और मिली थी दिसंबर 9 1946 को। 11 दिसंबर 1946, 13 दिसंबर 1946 इंपॉर्टेंट डेट्स है। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशंस आपके पास करे गए थे, ठीक है। I think 13 दिसंबर को पास करे गए थे या 11 को एक और मीटिंग हुई थी, उसमें इन्होंने प्रेसिडेंट इलेक्ट किया था, ठीक है। मीटिंग पहली 9 को, 11 को राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट और 13 को आपका, ठीक है जी, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ठीक है। उसके बाद क्लेमेंट एटली, ये ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर होते थे, इन्होंने स्टेटमेंट दी कि ब्रिटिश धीरे धीरे करके जून 30 1948 तक चले जाएंगे और बाद में लॉर्ड माउंटबेटन रिप्लेस करेंगे वेवल को, माउंटबेटन आएगा। माउंटबेटन आया, इसने जून 3 1947, मार्च 1947 रिप्लेस। इंपॉर्टेंट डेट क्यों है जून 3? क्योंकि जून 3 को अनाउंस किया था प्लान, कौन सा? Mountbatten plan. हुआ क्या, इन्होंने कहा कि इसको प्लान बाल्कन भी बोलते हैं, तीनों चीजें याद रखनी है, जून 3, माउंटबेटन एंड बाल्कनाइजेशन क्या होता है, डिवीजन, तो ये भी बाल्कन स्टेट्स हैं। ओके आलोक, दिसंबर 9 ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ठीक है, thank you. तो ये हो गया plan Balkan offered a key to the political and the constitutional deadlock. दोनों ने मान लिया, लास्ट में चलते चलते सब मानते हुए चले गए, ठीक है जी हम इसको मान लेते हैं, बट मतलब Mountbatten plan was to divide India but remain maximum unity, जितना बच सके उतना बचा लो बट डिवाइड तो होगा ही। तो पंजाब और बंगाल है, इनको डिवाइड कर दिया गया। What was the commission जो अपॉइंट किया गया था आपका यहाँ पे लाइंस के लिए, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो लाइन है वो कौन से कमीशन से हमने एस्टेब्लिश करी थी वो आपको बता दी, ठीक है। ये हो गया। लीग की पोजीशन थी, ठीक है। पाकिस्तान, यहां से बर्थ ऑफ पाकिस्तान हो गया, ठीक है, कोई और कुछ नहीं है इसमें। फिर आपका आया इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947, इसको रिप्लेस किया गया, यहाँ पे सॉवरेनिटी दी गई इंडियंस को, ठीक है, सारे के सारे मेंबर्स अब हो गए इंडियंस, ठीक है, वायसराय और इन सब के काउंसिल में भी। तो ये इंपॉर्टेंट चेंजेस यहाँ से थे। अभी तक 1935 से ही आपका चला हुआ आ रहा था, बट 1947 की भाई ब्रिटिश क्राउन जो है वो अब रूल नहीं करेगा, पूरी पूरी सॉवरेनिटी इंडियन डोमिनियन की ही रहेगी, ये सारी चीजें इसमें डाली गई थी। And speedy transfer of power की भी बात करी गई थी। इंटीग्रेशन 15 अगस्त 1947 तक सारे के सारे स्टेट एक्सेप्ट 3 ऊपर से नीचे तक ही आएंगे। देखो कश्मीर, जूनागढ़, हैदराबाद। सबसे पहले महाराजा of Kashmir October 1947 instrument of accession sign किया। पहले बोला कि हम नहीं आना चाहते, ठीक है, बट बाद में फिर साइन किया। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान से जो ट्रुप थे इन्वेड होने लग गए, टेररिज्म, आने लग गया था, तो खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते थे। बोले कि भाई हमें प्रोटेक्ट कर लो, नेहरू जी के पास गए, नेहरू जी बोले आप साइन करो, साइन कर दिया, ठीक है। उसके बाद नीचे आओ, नीचे आए तो नवाब ऑफ जूनागढ़ ये बोले कि मेरे को पाकिस्तान में जाना है, तो फरवरी 1948 इसमें भी यहाँ पे रेफरेंडम किया, 99% लोगों ने बोला कि हमें तो इंडिया में ही रहना है। चलो जी ये भी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अलग अलग तरीके से निजाम ऑफ हैदराबाद सितंबर 1948, क्रोनोलॉजिकली यही है, ऊपर से नीचे, पहले कश्मीर गया, फिर जूनागढ़, फिर निजाम ऑफ हैदराबाद, ये क्रोनोलॉजी भी पूछी जा सकती है। Yes, Radcliffe, Radcliffe is the right answer, very good. Diksha, Parul, Amit, Mamta, Deepak, Suman, Amit, Alok, Karambir और अजीत, सारथी, सबका सही है। सुमन <laughs> राइट आंसर, ठीक है। अब देखो ये भी कल अपन ने सवाल किया था, French colony and the Portuguese. French में अपने क्या है, पौंडीचेरी, ये चार नाम याद रखने हैं, माहे, करियकल, यनम एंड पौंडीचेरी, ये चारों के चारों तीन स्टेट्स में आपके आते हैं। 1954 तक इसको भी खत्म कर दिया गया, एंड 1954 तक ही जो गोवा, दमन एंड दीव पोर्तुगीज होते थे, तो ये यहाँ पे ऑप्शन में फ्रेंच दिया हुआ था, ये अपन ने ठीक कर लिया था। और यहाँ पे लिबरेट कब कराया गया गोवा और दमन दीव को, 1961, ये ध्यान रखना है, ठीक है। पहले 1954 में दमन एंड नागर हवेली, दादरा एंड नगर हवेली है, ठीक है। पहले नगर बसा फिर गोवा, पहले नगर बसा है फिर गोवा। 1954 नगर के साथ ही पौंडीचेरी, ये दोनों 54 में है एंड ये आपका रहेगा इधर, ठीक है, ओके। Then इसके बाद आती है मिसलेनियस डेट्स। देखो ये मैं जो बता रहा था आपको FMG series 5 minutes, इसमें ये मैं इंपॉर्टेंट चीजें लूंगा। यहाँ पे बहुत सारा टाइम लग जाएगा, बहुत सारी चीजें हो जाती है, छोटी छोटी आते रहेंगे, जिसको रिवाइज करना है वो उनको देख लेना। 5 to 7 minute to 10 minutes depending upon कितना बड़ा टॉपिक है। So this is it, modern history अपना हो गया है।